पूरे लखपाल के चारो भाग मतब ग्रामीन विकास, जनरल नौलेज, हिंदी, गणित इसके साथ ये सामानी रूप से आज पूरे 100 नंबर, 100 क्वेस्चन्स की ये स्रिंखला आपके बीच में होगी जो अब तक के सबसे स्रेश्ट प्रस्नों की स्रिंखला आपके बीच में आएगी, तो चलिए दोस्त, स्टार्ट करते हैं आज के इस महत्मुर सेशन को और ले करके चलते हैं महत्मुर प्रस्नों के साथ आपको आगे की ओर, आप सभी लोगों को वेरी वेरी गूड आप सभी लोगों को सूप्रभात, आईए, क्वेस्चन आंसर की स्रिंखला में आगे की ओर बढ़ेंगे और लेंगे क्वेस्चन नमर एक, देखे क्या कह रहा है, जब आप फसल के तोर पर उगाते हैं तो फसल के तोर पर आप धान उगाते हैं और धान से हमें चावल प्राप्त करने के लिए हमें उसकी भूसी को अलग करना पड़ता है, यही कह रहा है कि धान में जो भूसी की अनुमानता और अनुमानता का मतलब एक आउसतन आपको बताना है कि अगर आउसतन देखा जाए तो वो आउसतन कितना प्रतिसत आउसतन कितना प्रतिसत भूसी निकल जाता है और जेतना भूसी निकल जाएगा उसके बाद आपका भचा हुआ आउसे कुछ लोग का 35, 30, 35 इस तरीके से अलग अलग लोगों का जवाब आ रहा है तो आए दोस्त देखे ध्यान दीजेगा जो हम बात करते हैं तो कहरा कि क्या 20 प्रतिसत होता है, 35 होता है, 10 प्रतिसत, 15 प्रतिसत, तो देखे जो आउसतन माना जाता है वो 20 प्रतिसत भूसी होती है मतब धान में 20 प्रतिसत भूसी होती है और लगभग और क्या याद रखेगा और लगभग 80 प्रतिसत क्या होता है इससे प्राप्त होता है क्या चावल तो आउसतन जो होता है वो 80 प्रतिसत चावल होता है और लगभग 20 प्रतिसत क्या होती है भूसी होती है दूसरी एक महत्पुर बात और आपसे पूशता है देखे इसमें जो connect किया जा सकता है या जो चीजी आपसे यहां से पूछी जा सकती है कि चावल जो है ये किस सीजन की फसल है तो इसको याद रखेगा कि चावल आपका सामानिता खरीव की फसल है क्या है तो चावल सामानित खरीव की फसल है एक तो ये हो गया अब देखे खरीव की फसल अगर आपसन में नहीं होगा तो इसी से रिलेटेड चीजें आपके बीच में आ जाएगा क्या कि खरीव की फसल को हम वर्सा हम वर्सा रीतू हम इनको वर्सा रीतू की हम इनको वर्सा रीतू की हम इनको वर्स एक एगरिकल्चर को साइंस के साथ अगर कनेक्ट करने का प्रयास किया तो यह पूछेगा कि धान के खेच से कौन सी गैस रिलीज होती है तो याद रखेगा कि यह गैस आपकी होती है मिथेन कौन सी गैस बाहर निकलती है तो इसमें जो गैस बाहर निकलती है वो होती है मिथे एक और बात इसके अंतरगत आपको याद रखना है क्या कि जो चावल की खेती होती है जो धान की खेती होती है इसमें जो जैविक खाद होता है याद रखेगा कि इसमें जो जैविक खाद होता है वो एक बड़ा अंस किसका होता है तो याद रखेगा कि वो एक बड़ा अंस ह होता है सेवाल जिसको आप हरी काई बोलते हैं तो वो हरी काई के तौर पर ये सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रयूख तो होता है इसको याद रखना है हाँ देखिए ये थोड़ा सा जब डैमेंशनल आप चीजें अगर आप पढ़ेंगे तो चीजे थोड़ी सी और बहतर हो आप देखें है मैक्सिओं का जबाब भी आरा है तो क्लिए वट वो आई ये इसको याद रखःगा बिलकुल कमिंट आने लगा है बिलकुल तो चले आगे की और बरते हैं यहाँ पर एक क्लियर हो गया कि에 आइए कि हम क्या इसका बाहदल भाग में लाते हैं करा इसका क्या वर्तिकाग्र लाते हैं क्या पत्ती लाते हैं और आपसन नुमर डी करा कि क्या हम पंखुडी लाते हैं आपको कमेंट करना है और कमेंट करके आपको बताना है कि इसका कौन सा भाग हम सामानत प्रियोग में लाते है चलिए कमेंट करेंगे और कमेंट करके आप बताएंगे चलिए और मैकसिमम का जबाब आना चाहिए तो देखिए आप मेंसे बहुत सारे लोग का जबार आ भी रहा है कि दो का बहुत सारे लोग ABC, ABC इस तरीके से जवाब आपका आ रहा है, तो आए देखते हैं, देखे, ध्यान दिजीगा, जब हम केसर की बात करते हैं, तो याद रखेगा कि केसर का वर्तिकागर, बोलो कौन सा, तो केसर का वर्तिकागर भाग हम क्या करते हैं, प्रयोग मिलात अब एक बात और याद रखेगा, जब केसर की बात आई है, तो केसर उत्पादन के लिए कौन सी क्रांती चलाई गई थी, तो याद रखेगा केसर उत्पादन में ब्रिधी के लिए सिफ्रान क्रांती लाई गई थी, कौन सी क्रांती, तो सिफ्रान क्रांती इसको याद तो हाँ, बिल्कुल, हाँ, अब क्लियर हो गया, आए आगे की ओर बढ़ते हैं, और लेते हैं question number 3, तो इसको याद रखेगा कि सिफ्रान क्रांती, केसर से ये एक चीज और connect होता है, कि कौन सी क्रांती, तो इसको याद रखेगा सिफ्रान क्रांती, आए प्रसमबर 3 के क्रम प सीड से है, ती करा भू, अधिकारों के प्रलेग से है, और डी करा पटवारी के नकसे की, कपडे की कौपी से है, आपको comment करना प्रसमबर 3 के लिए और comment करके आपको बताना कि जमाबंदी से क्या तात पर है, तो देखिए जो क्रिसी का प्रलेग होता है, ये तो सामानता तो याद रखेगा कि यह सामान रूप से नकसा के नाम से जाना जाता है, तो यह सामान रूप से नकसा के नाम से जाना जाता है, तो यह सामान रूप से नकसा के नाम से जाना जाता है, तो यह आपका जमाबंदी के नाम से जाना जाता है, और पटवारी के नकसे के कपड़े क कौपी तो ये इस तरीके की कोई चीज विशेस्ता होती ही नहीं है तो ये आपका मतब एक तरीके से ऐसे ही option रखा गया है तो बोले प्रसमर 3 का right जवाब क्या होगा तो आप बोलेंगे प्रसमर 3 का right जवाब है option number C, clear हो गया, आए नेक्स्ट क्वेस्टन की तरफ आगे बरता बिल्कुल, देखे comment आप करेंगे, explanation दिमाग में आपके बैठता चला जाएगा, ये याद रखेगा, देखे आगे क्या कहरा है, कहरा किसान बही किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, यहाँ प्रदान किये जाने का मतलब होता है, कि यह अंतिम रूप से ये कौन, मतलब अंतिम रूप का मतलब है, कि अंतिम हस्ताक्षर किसका होता है, जब ये मानने होता है, तो कहरा कि क्या collector, जिसको आप डिश्टिक मजिश्टेट बोलते हैं, ध्यान देखे ये DM की बात कर रहा है, कहरा सहायक collector, ये HDM की बात कर रहा है, कहरा तहसीलदार और लगपाल, जब बता भी रहा है, चार का बहुत सा है लोग D, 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 कुछ लोग का C जबाब आ रहा है, लेकिन देखिए आप ध्यान दिजिएगा, देखिए यहां आप दोखा खा गये, किसान बही की हम बात करते हैं, और जो किसान बही होता है, ये याद रखेगा, कि ये किसान का अधिकार ध्यान दीजेगा मतब भूमी अधिकार अभिलेख होता है प्रकार से क्या होता है तो भूमी अधिकार भूमी अधिकार अभिलेख होता है ये और ये अभिलेख किसके पास रखा जाता है तो ये याद रखेगा या collector से हस्ताक चरीत होता है ये याद रखेगा तो इसका right जवाब क्या होगा तो इसको याद रखेगा कि इसका right जवाब होगा option number 1 collector और आप में से maximum का जवाब आया भी है बल्कुल लेकिन बहुत सा लोग CCC जवाब दिये हैं लेकिन इसको याद रखेगा कि ये किसान बही जो होता है ये अंतिम हस्ताक्षरित collector का होता है आए पांच के क्रम पर आते हैं अच्छा देखे जैसे आप एक चीज जानते हैं जैसे आप में से maximum तहसील दार करें तो देखे जब आप जमीन रजिस्ट्री कराते हैं तो किसान बही नहीं मिलती है ये क्रिसक के जो तवाली जो भूमी होती है वो किसान बही होती है अभी तो आप रजिस्ट्री कराते हैं स्टाम पेपर लगता है वो सी स्टाम पेपर की कॉपी आपके पास होती है तो ये याद रखेगा कि वो स्टाम पेपर वाला जो चीजें होती है वो तहसील दार और आपके SDM के द्वारा हस्त लेकिन जो किसान बही होती है वह गड परादक्त होती है इसको याद रख सकूम है एक लाइन नरहीं आप करा राजस्व परिशत के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है आपको बताना कि राजस्व परिशत का अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है आपसर नमबर ए कह रहा है कि राजस्व परिशत के अध्यक्ष की नियुक्ति क्या केंदर सरकार के द्वारा की जाती ह राज सरकार के दवरा की जाती है और आप सा number D करा है इनमें से कोई नहीं चलिए comment करेंगे और बताएंगे कि ये नियूकती सामान तक किसके दवरा की जाती है चलिए और मैक्सियों का जवाब भी आने लगा है मैक्सियों का जवाब आने लगा है पाँच का बिलकुल बहुत सा लोग B, C, B, C, B, C बता रहा हैं लेकिं देखे कुछ लोग A भी बता रहा है राजस परिसत का यहाँ किस से है तो यहाँ उत्तर प्रदेश याद रखेगा उत्तर प्रदेश से है और यह आपके प्रमुख रूप से राज सरकार के दोणार द्वारा आईए प्रासंबर 6 के करम पर आते हैं देखें क्या कह रहा है करें यदि पंचायत भंग होती है तो कितने माह के अंदर चुनाओ कराना आवश्यक होता है तो देखें अब कह रहा है कि क्या 3 माह के अंदर 6 माह के अंदर 9 माह के अंदर 12 माह के अंदर तो देखें कितनी होनी चाहिए तो आप बूलोगे कि इसके लिए आयू सामाने तर 21 वर्षकी होनी चाहिए दूसरी बात इसमें एक और याद रखेगा कि पंचायत में जो यो ग्यताय निर्धारित की गई है वो यही है कि पागल दिवालिया नहीं होना चाहिए और निर्वाचक नमावली में उसका नामकरण होना चाहिए यह सारी चीजें और सामानितह जो इनका कारेकाल होता है वो कारेकाल याद रखेगा कितने वर्स का होता है तो यह पाँच वर्स का होता है और इनका मुख्य कारे क्या होता है तो याद रखेगा कि ग्राम विकास इनका मुख्य कारे होता है ठीक है अगर किसी कारण बस बीच में भंग हो जाता पंचायत कुछ भी होता है मृत्ति उत्यादी अगर ऐसा कुछ भी होता है तो चौ माह के भीतर चुनाओ कराना आवर्शक होता है तो इसको याद रखीगा बिल्कुल हाँ तो अच्छा और इसमें मैंने आपको एक चीज और बताया था क्या कि मतदान अगर आपसे यही प्रसन यह कह दे कि मतदान की आयू तो दोस्त याद रखना कि इसमें मतदान की आयू समानिता कितने वर्स होती है तो मतदान की आयू समानिता 18 वर्स होती है तो प्रसमर 6 का राइट जवाब कितना होगा प्रसमर 6 का राइट जवाब होगा आपसन नमबर B आएंगे प्रसमर 7 के करम पर देखिए क्या करा करा 11 वी अनुसूची में कुल कितने विशय पर पंचायतों को सक्ति प्रदान की गई है तो आप जानते हैं 11 वी अनुसूची का संबंध किस्से है तो आप जानते हैं 11 वी अनुसूची का संबंध है इस्थानी याद रखेगा किस्से इस्थानी स्वसासन से और इस्थानी सोसासन को कारे करने के लिए कुल कितने विशय प्रदान किये गये हैं तो कुल 29 विशय दिये गये हैं या 29 विशयों पर अधिकार दिया गया है जहां पर पंचायत क्या कर सकती है मतब कारे कर सकती है वह उस पर उस चीजों पर प्रभावी ढंग से अपने योजनाओं का बना स तो यह याद रखेगा कि यह कितना होगा तो यह होगा आपका 29 विश से, इसको याद रखेगा कुल कितने विश से, 29 विश से, आइए प्रसंबर आठ के किरमपर आते हैं, देखिए प्रसंबर आठ क्या कहा रहा है, कहरा पंचायत में आरक्षन का प्रावधान किया गया है कहरा पंचायत में आरक्षन का प्रावधान 73 में संभिधान संसोधन 75 में संभिधान संसोधन 86 में संभिधान संसोधन और आपसर नमबर D करा इन में से कोई नहीं तो याद रखेगा कि पंचायत में जो आरक्षन का प्रावधान है वो 73 में संबिधान संसोधन 1992 द्वी द्वारा किया गया है और 73 में संबिधान संसोधन के द्वारा ही पंचायत को संबैधानिक दर्जा दिया गया क्या आप बोलोगे कि पंचायत को अगर आपसे पूछता कि पंचायत को संबैधानिक दर्जा तो याद रखेगा तिहत्तर में संबैधान संसोधन द्वारा प्रदान किया गया है, तो प्रसमबर आठ का रायट ज्वाब क्या होगा? बोलो दोस्त प्रसमबर आठ का आप बोलोगे रायट ज्वाब क्या है? बिलकुल, हाँ, चलिए, इसी को हम लोग बोलते हैं क्या इसी को हम लोग बोलते हैं मुख्या कहा जाता है तो इसमें पांच से बीस सदस से साथ से सतरह दस से बीस और तो याद रखना दोस कि पंच या मुख्या का निर्मान साथ से सतरह सदस्य मिल करके करते हैं और इनका जो निर्वाचन होता है याद रखेगा इनका जो निर्वाचन होता है ये किसके माध्यम से होता है तो याद रखेगा कि ये जनता के द्वारा होता है और इसमें अपनाय जाता है क्या वयस का मताधीकार क्या वयस का मताधीकार अपनाया जाता है तो इसको आपको याद रखना है तो बोलिए इसका राइड जवाब क्या होगा आप बोलोगे इसका राइड जवाब है प्रसंबर 9 चलिए क्लियर हुआ आए प्रसंबर 10 के क्रम पर चलते हैं देखें पर उर्जा पर और यातायात पर व्याय किया गया ये पहली पंचवरसी योजना की विशेस्ता है और आप सस्ट उन-बर D करा कि क्या चौत ही पंचवरसी योजना की विशेस्ता तो ये योजना है पहली पंच वर्शी योजना, और पहली पंच वर्शी योजना का मुख्य फोकस था क्या, तो याद रखेगा क्रिसी विकास, और क्रिसी विकास क्यों था दोस्त, क्योंकि आप जानते हैं 1947 में जब भारस सतंत्र हुआ, तो हमको विरासत में क्या मिला था, भुख्मरी गरीबी निर्धंता बिरोजगारी दूर करने के लिए आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा निचले अस्तर पर विकास की आवशक्ता है और निचले अस्तर पर विकास क्यों क्योंकि भारत एक क्रिसी प्रधान देश माना गया और ये कहा गया कि भारत गाओं में अर्था जो भारत की सनरचना है वो ग्रामी प्रिष्ट भूमी है अगर गाओं में विकास की धारा को आगे की ओर बढ़ाया जाए अगर गाओं में सही तरीके से क्रिसी विकास कर दिया जाए तो गाओं के लोग आजीविका के साधन में जुट जाएंगे और वो रोजगार प्राप्त करेंगे और पेटों का भी पालन पोशन भरन होने लगेगा और एक साथ भुखमरी गरीबी निर्धनता ये सारी चीजें मतब इसको ऊपर उठा करके भुखमरी गरीबी निर्धनता को नीचे दबाना ये सबसे मतब महत्मुर कदम तो पहली पंच वर्सी योजना क मुख्य फोकस या मुख्य जो इसका था ये आपका रखा हुआ था चलिए ठीक है तो आगे की ओर बढ़ते हैं चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं और सेशन को next questions की ओर ले करके चलते हैं देखेंगे क्या कह रहा है प्रस नमर 11 कहरा कि किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब प्रारम किया गया था देखें किसान क्रेडिट कार्ड योजना की बात करते हैं कहरा 1995-1996-1999-2000-2001-2005-2006 चलिए बताएंगे प्रस नमर 11 के लिए राइट जवाब क्या होगा आपने से maximum का जवाब आना चाहिए तो याद रखेगा किसान क्रेडिट कार्ड योजना यह एक प्रकार की क्रिसको की क्या है तो यह एक प्रकार की क्रिसको की सहायता किसके माध्यम से है तो याद रखेगा कि सहायता यह आपका मतलब पैसे की सहायता है मतलब सहायता क्या है तो इसको याद रखेगा जब सहायता क बात आती है तो यह याद रखेगा यूज एंड पे पर काम करता है किस पर यूज एंड पे पहले आप यूज कर लिजे आपको खाथ चाहिए आपको बीच चाहिए तो आप पहले खरीद लिजे और एक निस्चित अवधी पर उसको क्या कर दीजेगा पे कर दीजेगा तो इससे आपके क्रिशी में सहायता मिली दूसरी बात किसान क्रेडिट कार्ड के माध्यम से जो और सहायता की गई कि यदि क्रिशी के दौरान किसी व्यक्ति की मृत्ति हो जाती है और उसके नाम पे क्रेडिट कार्ड है तो उसको 50,000 रुपए इसके आलावा अगर क्योई छतिग्रस्त हो जाता है छतिग्रस्त हो जाता है तो यहां से प्रावधान यह भी किया गया कि उसको 25,000 रुपए इस तरीके की रासी यहां से प्रोवाइट कराए जाएगी और यह सुरू किया गया चलिए और मैक्सिमम का जवाब भी आ रहा है बिल्कुल अटल जी की सरकार के दौरा तो यह किसान क्रेडिट कार्ड 1998 और किसान क्रेडिट कार्ड जो सबसे ज़्यादा समानतरूप से चल रहा है वो किस माध्यम से चल रहा है तो याद रखेगा को याद रखेगा को आपरेटिव बैंक के दौरा यह आपका सामान रूप से जोड़ा गया था तो इसको याद रखेगा इग्जार का राइड जवाब बोले क्या होगा तो आप बोलोगे अप्स नमर बी होगा प्रसमर बारा करा नरेगा का नाम करण महात्मा गांधी के नाम पर करने की घोशना कब की गई आप जानते हैं नरेगा वरतमां समय में क्या हो गया मन रेगा हो गया है तो यहीं कह रहा है नरेगा से मन रेगा कब किया गया तो ये भी तो पूछा जा सकता है ना कि नरेगा कब प्रारम हुआ है कब 2006 में और इसको मनरेगा कब किया गया 2009 में इसमें जोर दिया गया महात्मा गांधी राष्टी जो आपका ग्रामिर रोजगार योजना है तो मनरेगा पहले क्या था नरेगा था तो नरेगा कब प्रारम हुआ था 2006 में मनरेगा कब के प्रारम हुआ है 2009 में क्यों क्योंकि नरेगा में महात्मा गांधी सब्द जोड़ा गया है कब 2009 में तो याद रखेगा प्रसमर बारा का राइड जवाब क्या होगा प्रसमर बारा क राइड जवाब होगा आपका आपका उपसर नमबर डी आ ये वह Azp आगे क्योर बढ़ते हैं और लेते हैं सेशन का क्वेस्टन थेरह देखेंगे क्या के रहा है करा जो सरकार से भूझी प्राप्त करता है उसे क्या कहते हैं कर हम लोग कास्तकार कहते हैं, लेकिन यहां कर जू सरकार से भूमी प्राप्त करता है, उसको हम लोग भू स्वामी बोलते हैं, तो प्रसमर 13 का बूले, राइट जवाब क्या होगा, तो आप बोलोगे, प्रसमर 13 का राइट जवाब है, ऑप्सन नमबर A, बोले, क्लियर हुआ, चले बिलकुल हाँ बिलकुल मैक्सिमम का जवाब आला देखे ऐसे थोड़ा सा धुमा धर्थ तरीके से आप हाँ बिलकुल तो आए नेक्ष्ट आगे की और बढ़ते हैं और लेते हैं क्वेस्टन नमर 14 क्या कह रहा है क्या महाल का अर्थ क्या है चले बताएंगे यहां यहीं महाल सब्द का अर्थ होता है गाउं आएंगे नेक्ष्ट क्वेस्टन पर और लेंगे प्रस नमबर ध्यान दिजेगा क्या 15 करें यदि कोई क्रिशक अपनी धूमी छोड़ देता है तो वो किसकी संयूक्त संपत्ती हो जाती है वो किसकी संयूक्त संपत्ती हो जाती थी करा ग्राम की राज की राजसो की जम्मिदारी की तो जब ऐसा कोई व्यक्ती पहले ये प्राधान था कि ऐसा कोई व्यक्ती जो मृत हो गया और उसके बाद उसका कोई भी वारिस नहीं है उसका कोई लिगल वारिस नहीं है वो संपत्ती को उसने किसी के भी नाम नहीं किया किसी के नाम उसने वसीयत नामा भी नहीं लिखा तो ऐसी दसा में उस व्यक्ति के वन्स वन्सच खतम होने पर वो संपत्ती जो है वो हो जाती थी किसकी तो याद रखेगा वो संपत्ती ग्राम समाच की इसको सामान रूप से क्या कहा जाता था तो ये ग्राम समाच की हो जाती थी और ये मतब एक प्रकार से सरकारी भूमी हो जाती थी और जिसका उप्योग किसके लिए तो जिसका उप्योग ग्रामीड विकास के लिए किया जाता था और आप जानते हैं कि जैसे पंचायत हो गया नियाय पंचायत हो गया गाऊं में सरकारी स्कूल हो गया गाऊं में तालाब हो गया इस प्रकार की चीजे ग्रामीड विकास के लिए सबते जादा आप जानते हैं कि मत्तब समर्पि ढंग से आगे क्यों बढ़ी तो प्रसमर्ब 15 का बोले right ज्वाब क्या होगा आप बोलोगे option number A बोले clear हुआ आईए आगे क्यों बढ़ते हैं और लेते हैं प्रसमर्ब 16 क्या बोल रहा है प्रसमर्ब 16 क्या रहा है कि एक बिगा कितने बिश्वा के बराबर होता है तो देखे एक बिगा कितने बिश्वा के बराबर होता है यह सामान रूप से जब उत्तर प्रडेस में बात करता है तो आप बताएंगे कि एक बिगा 20 बिश्वा के बराबर होता है और 20 मिघ강 के बराबर होता है प्रसंबर 16 का right ज्वाप क्या होगा option number b होगा आयेंगे प्रसंबर 17 के क्रम पर करा एक लाथा किसके बराबर होता है करा 99 इंच होता है 8 फिट 3 इंच होता है और करा एवबी दोनों और option number d करा हिन मेंसे कोई है तो याद दखेगा चाहे एक लाठा को अगर totally इंच में अगर convert कर देगा तो आप बताना कि एक लाठा 99 इंच के बराबर होता है और दोस्त आप बोलोगे अगर वो fit में convert करा देगा तो आप बोलोगे 8 fit 3 इंच होदगा तो बोलो प्रसंबर 17 का राइट जवाब क्या होगा आ आप बताएंगे कि इसका right जवाब होगा, option number C, A वबी दोनों आईए प्रसंबर 18 के क्रम पर चलते हैं, करा असत्य जोडे की पहचान करिए, करा सेरी कल्चर रेसम कीट पालन को नहीं बोलते हैं, हाटी कल्चर बागवानी को नहीं बोलते हैं, PC कल्चर केच्वा पालन को नही लेकिन PC कल्चर तो याद रखेगा, कि चूआ को हम लोग बोलते हैं, क्या, वर्मी कल्चर, बोलो क्या बोलते हो, तो इसको आप बोलते हो, वर्मी कल्चर, और PC कल्चर, म Nepal को बोलते हो, यह गलत था, और VT कल्चर, अंगूर की खेती है, तो बुली इसका right जवाब क्या जो आलस को जो अपने मन के अंदर की कमजोरी को निर्बलता को त्याग करके अपना समर्पर के साथ आगे बढ़ने के लिए और सत्य मन से अपने लक्ष पर आगे बढ़ने के लिए प्रयास करेगा दोस्त दुनिया उसके कदम चुमेगी और कोई भी लक्ष उसके लिए नहीं होगा यह हमेशा याद रखना तो याद रखना दोस्त प्रसमर 18 का राइट जवाब है अप्सर नमर सी आगे की ओर बढ़ेंगे और लेंगे सेशन का नेक्स्ट क्वेस्टन क्या करा है प्रसमर 19 करा राज की फल सनक्षन वं डिबबा बंदी संस्थान कहां पर है कान पुर लखनव आगरा वारारसी तो याद रखेगा यह सबसे ज़्यादा बात किसकी कर रहा है तो यह बात कर रहा है आम उत्पादन और इसके अलावा इसके न रियाद से कर रहा है और यह जोन आपका मौजूद है कौन सा तो याद रखेगा लखनव और इसमें राज की फल सनक्षन वं डिबबा बंदी संस्था मौजूद है कहां याद रखना लखनव तो यह होगा आपका क्या बिलकुल तो यह आपका होगा हाँ बिलकुल हाँ तो नबाब ब्रांड की से प्रदान किया गया है अमरूत को पपीता को आम को और अंगूर को तो याद रखेगा आप जानते हैं जो लखनव साइड में आपको पता होगा सरवाधिक मतलब कहां तो ये जो जिसको आप अवध बोलते हैं तो ये वाला एरिया जो है ये यहाँ पर लखनव वाला जो एरिया लगता है ये यहाँ पर सामान रूप से सरवाधिक उत्पादन किसका किया जाता है तो ये सरवाधिक उत्पादन होता है आम का और आप जानते हैं लखनव को हम लोग क्या बोलते हैं नबाबो का सहर बोलते हैं इसलिए नबाबो का सहर बोलने के क कारार आम को हम लोग नबाब ब्रांड क्या तो याद रखेगा कि आम को आप नबाब ब्रांड प्रदान किया गया आपके उत्तर प्रदेश में तो बोलिए प्रसंबर 20 का राइड जवाब क्या होगा तो आप जवाब दोगे कि प्रसंबर 20 का राइड जवाब है और अपना कब की गई थी?anovr 62- क्या यारे रखना? नीली क्रांती. और इसका संबंध किस्से है? आप बोलोगे मच्छली पालन से है इसी को क्या बोला जाता है इसी को बोला जाता है नीली अर्थविवस्था बोलो नीली अर्थविवस्था क्या है तो नीली अर्थविवस्था का तातपर है क्या कि नीली अर्थविवस्था कहता है मच्छली उत्पादर में बृद्धी कर जिससे उसको बेच करके एक अच्छा खासा अस्पर पर आर्थिक विकास किया जाए तो नीली अर्थविवस्था मत सपालन जिसको हम लोग नीली क्रांती भी बोलते हैं और ये अगर आप से पूझता कि भारत में कब प्रारम की गई तो याद रखेगा उनिस सो पचासी नब्बे में कहां उनिस सो पचासी नब्बे में ये आपकी प्रारम की गई थी उनिस सो पचासी नब्बे में हमारी क्या आई थी तो एक बात और याद रखना कि इस समय आई थी आपकी दितिये हरित क्रांती और दितिये हरित क्रांती ने बल दिया था उद् कर्माल बंत एक बीमारी है चलिए बतائیںगे किसकी है कैरा धान की है मितर की है तो ध्यान दिजिएगा कि ये सामान रूप से गेहूं की जब बात गेहूं की आया है बताइए किसकी फसल है दोस्त आप बताओगे कि गेहूं रभी की फसल है देखिए ऐसी चीजे पढ़िए जो syllabus में और भी चीजों को आपका क्या करे और भी चीजों को ये आपके कनवर्ट कर दे चलिए तो क्या कहा रहा करनाल बंट एक बीमारे अब देखिए बात आ गई रभी के फसल की बोलो इसकी बुआई कब होती है तो आप बोलोगे कि इसकी बुआई होती है नवंबर दिसंबर में इसकी बुआई कहा होती है नवंबर दिसंबर में और ये ध्यान दिजीगा जब रभी गेहू गेहू का उत्पादन सबसे ज़्यादा तब होगा जब सबसे ज़्यादा तापमान में कमी होगी मतलब जितनी ठंडी पड़ती है गेहू तना अच्छा होता है तो इसको याद रखेगा कि इसको हम लोग क्या बोलते हो आप इसको आप बोलते हो सीत रीतू की क्या बोलते हो इसको आप बोलते हो सीत रीतू की फसल अब इसके अलावा भोलो अगर आप से पूछा जाए कि इसकी कटाई कब की जाती है तो आप बोलोगे इसकी कटाई की जाती है मार्च और अप्रेल में कहा की जाती है मार्च और अप्रेल में और आप जानते हैं अगर गेहूत पादन में अगर आपको उठा करके देखिए तो आपके उत्तर प्रदेश का इस्थान सरूपरी है, इसके पीछे कारण भी है, कि हरित करांती सबसे ज़्यादा जो मतब एक तरीके से मृधा में विक्सित होना कहिए, तो वो सबसे ज़्यादा हुई कहां, तो ये आपके छेत्रों में होने का, मतब हमने हरित करांती में प्रदेशन को, बिल्कुल, तो आईए आगे की और बढ़ाते हैं, और लेते हैं, क्वेस्टन नमर्ट 23, देखेंगे क्या कह रहा है, क्या बास्मती चावल के दाने पकाने पर लंबे हो जाते हैं, क्योंकि उसमें बाहुल है, किसका चले बताएगा, लाइसीन का बाहुल है क्यारा इमाईलोस का बाहुल है, क्यारा सरकरा का बाहुल है, और आपसनवडी का तेल का बाहुल है, तो ध्यान दीजेगा, सबसे पहली बात तो जब चावल आया है, तो अगर आपके सरीर के अंदर चावल का पाचन होता है, तो याद रखेगा, इससे सबसे बहतर तरीके स प्राप्त होता है क्या तो कार्बो कार्बो याद रखेगा क्या कार्बो हाइड्रेट्स क्या प्राप्त होता है कार्बो हाइड्रेट्स और याद रखेगा इसको हम लोग क्या बोलते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं उर्जा देनी वाला क्या बोलते हो आप उर्जा देनी अब देख 650 को एक बर जैसे उलजाया जा सकता है कि चाहर पगाने का तरीक है तो याद रखकेगा चाहर पकाने का तरीका है दोस्त क्या कर mo學 उबाल कर और इमाइलोस के कारड़ ध्यान दीजेगा इमाइलोस के कारड़ चाहर के दाने फूलने पर जब उबलते हैं गर्म होते हैं ये फूलते हैं तो इने फैला होता है और आपने से मैक्सियूम ने जवाब क्या दिया है लाइसीम दिया है ना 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 इमाइलोस और बहुत सा लोग मैक्सियूम ने भी दिया भी है मैक्सियूम ने इसका जवाब भी दिया भी है और क्या पात है बिल्कुल तो इसको याद रखेगा इसका राइड जवाब क्या होगा ये आपका राइड जवाब होगा इमाईलोस का चलिए आगे क्यों बढ़ते हैं और आएंगे क्वेस्टन नमर चौबीस करा उत्तर प्रदेश में लकडी के खिलोने कहां पर प्रसिद्ध है तो आप बोलोगे दोस्त क्या आप बोलोगे अली गड़ क्या याद रखना अली गड़ इसी प्रकारते जैसे अगर आपसे कहे दरी या आपसे कहे दे कालीन तो याद रखना इसके लिए भदोही मिरजापुर के बगल वाला जिला भदोही और कालीन भईया यादी होंगे तो इसको याद रखेगा कहां बरेली याद रखेगा ऐसे बहुत सारी चीजे हैं जैसे अगर आप से कहें कि चमड़े के सामान बोलो क्या बोले चमड़े के सामान बोले तो चमड़े के सामान के लिए आप याद रखना दोस्किया याद रखोगे कानपूर इसके अलावा जैसे अन्य भी चीजे हैं जैसे पस्मों का मेला तो यह आगरा बटिस्वर पस्म मेला याद रखना इसके अलवा अगर जैसे आप से कहदे परफ्यूम आप जिसको इत्र बोलते हो तो आप याद रखना इसके लिए फेमस है कन्नौज अगर जैसे कहदे अमरूद जारे का सीजा ना तो याद रखना इसके लिए आप दोस्त क्या प्रियाग राज याद रखना इसके आलवा जैसे अगर आप से कह दे आवला तो आवला के लिए दोस्त क्या याद रखना आवला के लिए आप याद रखना प्रतापगर है बोलो क्या याद रखोगे प्रतापगर अब करा उत् लोने ये आपके प्रसिद्ध है वाराण सी से कहा प्रसिद्ध है वाराण सी इसको याद रखेगा ठीक है तो प्रसमर 24 का राइट जवाब होगा अप्थ नमबर सी चले इसके इन साथ लिजे आगे की ओर चला जा ये महत्पुर्ण है इसके इन साथ लिजे आगे की ओर चला देखें आप जब कमेंट करतें न चीज़ें और बहतर होती है लखनावू आम के लिए प्रसिद्ध है इसको भी याद रखेगा इसी तरीके से और पूछा जा सकता है जैसे कांच बालू सीलिका क्या पूछा जा सकता है कांच बालू सीलिका अगर आप से पूछता है तो केंद्रिय साक भाजी क्या बोले अगर कहें केंद्रिय साक भाजी केंद्रिय साक भाजी सोध संस्थान केंद्रिय साक भाजी सोध संस्थान कहां पर मौदूद है तो इसको याद रखेगा यह भी आपके वारांसी में मौदूद है कहां वारांसी के राजा तलाव तो इसको य बताएंगे कि यह लखनाओ में मौझूद है वारारसी में मौझूद है कहां पर मौझूद है कमेंट करेंगे और कमेंट करके बताएंगे चले मैक्सियूम का जवाब आना चाहिए मैक्सियों का जवाब आना चाहिए चले मैक्सियों का जवाब आना चाहिए तो देखे आप में से मैक्सियों का जवाब आना चाहिए लखनाव, वारारसी, आगरा, इटावा तो देखे बात किसकी कर रहा है ये बात कर रहा है लाइन सफारी के और आपने से मैक्सियों का जवाब भी आने लगा है मैक्सियों का जवाब आ रहा है आपसर नमर डी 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 बहुत सा लोगा जवाब आपसर नमर डी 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 आ रहा है तो आए देखते हैं देखिए एक बात याद रखेगा जब उत्तर प्रदेश की बात आई है तो एक तो सबसे ज़्यादा आप याद रखना कि आपका दुधवा क्या याद रखना दुधवा दुधवा नेशनल पार्क मैं क्यों बोल रहा हूं यह याद रखेगा दुधवा नेशनल पार्क की जब मैं बात करता हूं तो आप आप सिधा सिधा कहोगल, कि यह आपका मौदूद है। लखीम, फ Dogsілम खेद से कि अपर सीथी, फ़ आसाओ कह गया है लखीव हाँ, आपर सीघया को रिक्वामेमी जिल्क जे दो इह दो कि要 भी तो यह उत कहा है, खोलानि करेंगके साद को मौदुद, आपकलो मौदुद, आप और सबसे ज़्यादा फेमस किसके लिए बारा सिंगा ये भी याद रखेगा और इसके अलवा देखे एक चीज और इंपोर्टेंट हो सकती है उत्तर प्रडिस में जो बार बार पूछा जाता है चंद्रप्रभा याद रखेगा चंद्रप्रभा वन जीव अभ्यारण ये आपका वारारसी के बगल में कहां है दूसरी याद रखेगा वारारसी के बगल में ये चंदवली मौजूद है और याद रखेगा लायन सफारी की जब भी बात होगी तो लायन सफारी आपके कहां मौजूद है इटावा याद रखेगा क्या लायन सफारी आपके इटावा बिल्कुल तो हो गया चलिए आए मैक्सियुम ने जबाब दिया और अब सेशन को आगे की ओर बढ़ाएंगे और अगले क्रंपर कौना रख्रिती मैं चलिए तो बिल्कुल कोई बात ने और हाँ तब तक मैं आपको साइट में एक बार ये भी मैं आपको बता दूँ रोज सुबा एट एम आप एक बात याद रखेगा जश्ट वन सेकेंड मैं सेशन को आगे की ओर बढ़ाओ लेकिन एक बात ध्यान दिजेगा रोज सुबा एट एम पर हम लोग डेली प्रैक्टिस में लगे हुए हैं किसके तो हम लोग लगे हुए हैं ग्रामीर विकास और किसी भी सेगमेंट से सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट होते हैं अलग होते हैं और हम लोग क्यों न समय से पहले लग करके मेहनत किया जाए तो रोज सुबा आठ वजे हम ग्रामीर विकास के सिरिंखला के साथ आगे बढ़ते हैं और हाँ चंद्रा इस्टिटूट ने गूगल प्ले इस्टोर में जा करके सर्च बॉक्स पर क्लिक करिए और वहां पर लिखेंगे आप क्या आप वहां पर लिखोगे चंद्रा इस्टिटूट चंद्रा इस्टिटूट इलहाबाद और जैसे ही आप चंद्रा इस्टिटूट इलहाबाद आप सर्च करोगे आद अगर आपको इस प्रकार की प्रोसेस में किसी प्रकार की कोई समस्या हो रही है तो आपको मैं एक नंबर बता रहा हूं इसको आप सेप करिए चंदा इस्रीटूट के नाम से एक टू नाइन नाइन थी वन डबल जीरो नाइन सेवन और आप इसको सेप करिए और इस पर वार्टसप पर आप लिख दीजिए इंट्री लखपाल इंट्री लखपाल और आसानी से आप देखिए इदा महत्मूर गीजिए उन जाती है और दोस्त महेंट का कोई विकल्प नहीं होता जिन्दगी में जितना महानत करोगे उतना इनिखार आएगा आप में क्योंकि यह सुना जितना तपता ए उतना निखरता है मैं लास्ट में जाते जाते एक बात कहूंगा कि जंग लगकर के खराब होने स से अच्छा होता है घिस करके खराब होना जिंदगी में ये बात याद रखना बहुत बड़ी है मैं कृती में का स्वागत करूँगा आज के लिए इतना है थैंक यू चलिए दोस्तों एक बार फटा फट से आप सभी को गुड मॉनिंग दोस्तों फटा फट से आप सभी लोग लाइव आजाईए जैसा कि आप लोग देख रहे थे यहां पर आपके ग्रामीड विकास का सेशन जो बहुत ही इंपोर्टेंट होता है आपके लेकपाल के एक्जाम में काफी इंपोर्टेंट कोश्टन यहां से बुछे जाते हैं 25 कोश्टन है और अब हम लोग बात करना जा रहे हैं जीएस की देखिएगा जीएस में आपको कई सारे सेगमेंट्स हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स हैं और इन सभी सब्जेक्ट को लेकर आपका 25 कोश्टन क इसमें आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स को ध्याम दखते हुए यहां पर प्रैक्टिस कोश्टन कराया जा रहे हैं यह बहुत ही इंपोर्टेंट है हमने आपसे पिछली बार भी मॉडल पेपर में कहा था कि यह जो कोश्टन है यह आपके प्रीवियस येर कोश्टन पे चुका है इसमें आपसे गुचा जा रहा है कि निम लिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है तो option A दिया हुआ है कि एग्रो पार्क का संबंध लखनाव से option B दिया हुआ है एप्रेल पार्क का संबंध नोएड़ा से प्लास्टिक सिटी का संबंध कानपूर से या फिर लेदर टेकनोलोजी का संबंध उननाव से चली फटाफट से बताएंगे यहां पर राइट आंसर देखते हैं कितने लोगों को अपने राज्य के बारे में जानकारी है अच्छे से और कितने लोग इस प्रश्ण का सही ज कानपूर और लेदर टेकनोलोजी दिया है उननाव एपरेल पार्क दिया है नोइडा देखिए प्लास्टिक सिटी के नाम से हम औरेया डिस्टिक को जानते हैं दिभियापूर नामकस्थान है और दिभियापूर नामकस्थान प्लास्टिक के उत्पादन के लिए प्रसिद प्रसिद है इसलिए आप प्लास्टिक सिटी के नाम से आपके कानपूर शेहर को नहीं आपके औरेया जुले को जाना जाता है लेदर टेक्नोलोजी बिलकुल सही है उननाव में स्थान का नाम है बंथर तो बंथर नामक स्थान उननाव डिश्टिक के अंतरगत है जो लेदर साथ यहां पर एप्रेल पार्क दिया है ये भी सही है देखिए यहां पर दिये गए options में से गलत जवाब पकड़ना था option C बिलकुल सही जवाब होगा जबकि कानपूर के बारे में थोड़ी सी चीजे सुन लिजेगा कानपूर हमारे उत्तर प्रदेश का एक काफी महत्यपू जा रहे है उत्तर प्रदेश का पहला लेदर पार्क यहां पर इस्थापित किया जा रहा है और चमड़ा के लिए कानपूर और आगरा ये दो शैर काफी प्रसिद्ध माने जाते हैं कानपूर और आगरा चमड़ा के लिए प्रसिद्ध है इसलिए ध्यान रखेंगे option C यहा बहुत ही अच्छा कोश्चन है देखते हैं यहां पर कितने लोगों को जैन और बाद धर्म से जुड़े क्योंकि आप जीयस पढ़ रहे हो जीयस में हिस्ट्री भी पढ़ते हैं हिस्ट्री में आपको अलग-अलग तीन भागों में हिस्ट्री का जानकारी दी जाती है और एक काफी महत्वपूर्ड हिस्सा है जैन और बाद धर्म अब जैन और बाद धर्म का संबंद उत्तर प्रदेश के विभिन जिलों से है आपको बताना है कि यहां पर जैन और बाद धर्म दोनों के लिए एकत्रित रूप से प्रसिद्ध तीर थस्थल किसे मना जाता है यहाँ पर आपको जो भी options दिख रहे हैं उसमें से धान दिखिए बौध धर्म के लिए तो यह तीनों ही चीजे प्रसिद्ध हैं बौध धर्म के लिए लेकिन चुकि आपको दोनों धर्मों का एक साथ बताना है तो आप बताएंगे यहाँ पर क्या होगा right answer उससे पहले हम आपको बताते हैं कि सारनाथ बौध धर्म के लिए यहाँ पर गौतम बुध ने अपना पहला उपदेश दिया था और इसी वज़े से सारनाथ में आपके गौतम बुध की सबसे उची प्रतिमा का भी अनावरण किया गया है कुशी नगर में इन्होंने अपना प्राढ त्यागा था इसलिए हम इसे महापरी निर्वार अस्थल के रूप में जानते हैं इसके बाद आपका दिया है कौशामबी तो ये आपका राइट अंसर होगा कौशामबी जो की गौतम बुध और महावीर स्वामी दोनों ही वेक्तियों के लिए ये प्रसिद्ध अस्थल है तो ये बौध और जैन धर्म का मुख्य अस्थल माना जाता है जहां पर दोनों ध तरप्रदेश के बारे में कुछ प्रीजे पढ़ रखी हैं बिलकुल सही आंसर है ऑप्शन बी आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर कोश्चन नंबर थ्री कोश्चन नंबर थ्री रेखिए सही मिलान करें सूची में मेले और सूची दूसरे में आयोजन अस्थल दिया अब आपको बताना है पहले आप देख लीजे यहाँ पर सूची के अंजर मिलान करिये और उसके बाद फिर दिये गए कूट में से हम लोग सही मिलान कर लेंगे तो देखिए सबसे पहले आप लोग ध्यान से सुनिए मेलों से सम्मंधित most important questions एक न एक आपके एक्जाम में जरूर देखने को मिलते हैं क्योंकि हमारे एक्जाम में यूपी लेकपाल का एक्जाम है और यूपी के जीके को एक एहम रोल मानते हुए हम यूपी के सुन सभी चीजों को पढ़ते हैं जो आपके सामान ग्यान के दृष्टिकोर से महत्तपूर्ण हैं और यहाँ पर हमने आपसे पहले भी कहा है पिशली मॉडल पेपर में भी कहा था कि आप लोग मेला धार्मिक असल परियतन असल उद्योग परिवहन एवं सिक्छा के चीजों को अच्छे से पढ़ लिजिए उत्तर प्रदेश के सम्मंध में यह सारी चीज़े आपके एक्जाम में पूछी जा लेकिन बटेश्वर मेला प्रसिद्ध है क्योंकि यहां पर आपके राज्य के आसपास जितने भी जिले हैं जैसे राजस्थान राज्य सटा हुआ है तो राजस्थान से उट यहां पर जो है एक अकत्र होकर इनके अंतरगत पिभिन प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जात है फिर यहां पर देवा शरीफ मेला है जो की संत सूफी वारिस अली शाह की मजार पर आयोजित होता है और यह देवा शरीफ का मेला लगता है बारा बंकी में हरिदास जैन्ती है जो की आयोजित की जाती है हरिदास जैन्ती आयोजित की जाती है आपके मेरट में और स्वार मेरट के साथ चाथ एक और चीज याद रखनी है मेरट में नौचंदी का मेला और सर्धाना महोच्षव। सुलह कुल महोच्षव के लिए तो ये सारे फैक्ट है जो आपको याद रखने हैं बारा बंकी से इंपोर्टेंट आपका ये सवाल बन सकता है कि अभी हाल में बारा बंकी में रामाया म्यूजियम की अस्थापना करने की भी घोशना की गई है कि रामाया जन्म से लेकर राम क स्री राम के वनवास तक के जीवन काल को यहाँ पर म्यूजियम की अंतरगत विभन सामागरियों या उनके द्वारा प्रयोग की जाने वाली अन्यन सामागरियों से इनका प्रस्तूती करण किया जाएगा जिससे लोग रामाया के पूरे के पूरे जीवन काल को समझ सकें औ और उनके महत्वा कांच्छा को यहां पर पर दिर्शित किया जाएगा तो यहां पर आपका हो गया option A का option 3 है फिर आपका option B का 1 है और option C का 4 है और option D का 2 है तो देखिए 3142 हमारा right answer होगा और यहां पर आपको कूट दिया हुआ है तो अब आपको यहीं सही जवाब मिल चुका नहीं एक बार screenshot ले लेंगे आपको सारे लोगों को यह सारी चीज़े याद होनी चाहिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर question number question number 4 है चरकुला प्रमुख लोकनित्य है चर्कुला का लोकनित्य है हमारे राजजी की अंतरगत अलग अलग छेत्रों में अलग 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 लोकनित्यों का आयोजन किया जाता है सांस्कृतिक दृष्टिकोंड से हमारे राजी को विभिन्न भागों में विभाजित किया गया है हमारे राजी को स्थानिय संस्कृति, स्थानिय कला, स्थानिय रीती रिवाज इन सभी के आधार पर अलग-अलग चार भागों में विभाजित किया गया है जिसमें आपका सबसे प्रमुक रेखिये जो भी है वो सामने दिया हुआ है, पहला आपका बुंदेल खंड छेत्र, ब्रज भूमी, अवद छेत्र और पूर्वांचल छेत्र, ये चार आपके महत्पूर्ण छेत्र हैं, इनके अंतरगत आपको रीती रिवाज और संस्कृति म देखने को मिलेंगी, अब यहां पर आपको दिया हुआ है एक लोकनित्य का नाम और आप में से कौन बताता है, देखते हैं सबसे पहला जवाब किसका आता है, और सबसे पहला जवाब किसका आता है, चलिए फटा-फट से बताएंगे यहां पर राइट अंसर क्या होगा, यहां पर राइट अंसर क्या होगा, फटा-फट से बताएंगे गा, फटा-फट से देखते हैं, बिल्कुल सही जवाब, option B, option B, right अंसर, ब्रज भूमी का है, ब्रज भूमी के अंतरगत, चर्कुला नित्य है, मयूर नित्य है, जूला नित्य है, यह सब आपके नित्य है, स सवाल पूछा जाता है, कर्मा लोकनित्य संबंधित है, हलाकि इसको अभी हम सामिल करेंगे, नीचे जो सोनभद्र जिला है, और सोनभद्र जिले से संबंधित है, क्योंकि कर्मा लोकनित्य का वास्तविक संबंध है, जारखंड और चटीस गड़ से, और जारखंड और देखिए आगया है आपका computer यहाफी कह सकते हैं technology से सम्मंधि सवाल और यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि विश्व का प्रथम electronic computer यहाँ पर ध्यान रखिएगा option A दिया हुआ है option B है univac option C है mark प्रथम and option D is in में से कोई नहीं फड़ा फड़ से बताएंगे यहाँ पर right answer क्या होगा प्रथम electronic computer अर्थात यहाँ पर कहा जा रहा है कि प्रथम PD का computer आपको बताना है first generation जिसमें हमने इस्तिमाल किया था vacuum tube और vacuum tube से लगए यूग तो आपका पहला electronic computer जो कि आपका जाना जाता है दिती विश्वुदि के computer के नाम से नाम है इसका ENIAC full form देख लीजे electronic numerical integrated and computer electronic numerical integrated and computer यह आपका है पहला electronic computer ध्यान से सुन लीजे और सारी चीजे नोट कर लीजे अगर आपसे यह भी पूछा जाए कि प्रथम PD का प्रथम computer कौन सा तो भी आपका जवाब सेम होगा ENIAC जो कि प्रथम PD में vacuum tube से मिला कर बनाया गया और इसको हम electronic computer के रूप में भी जानते हैं आई आगे बढ़ते हैं अगले question की ओर अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं question number 6 integrated circuit chip के विकास का श्रेय जाता है IC IC एक ऐसी चीज है या एक ऐसी circuit है जिसके द्वारा हमारे computer के आकार में size में सबसे ज़्यादा कमी आई तो आकार में कमी आने के लिए हम integrated circuit को जानते हैं और IC से सम्मंधित question पूछा जाता है कि IC हमारी किस धातू से बनाई जाती है तो यह silicon नामक धातू से बनाई जाती है और इसके निर्मार का श्रेय जाता है दो ब्यक्तियों को पहले ब्यक्ति हैं JS Kilby या Jack Kilby और दूसरे ब्यक्ति हैं Robert Noe तो दोनों ही ब्यक्तियों को इनके निर्मार का श्रेय जाता है इसलिए option D हो जाएगा B और C दोनों तो यहाँ पर option D is the right answer बिलकुल सही जबाब दे रहे हैं आप लोग comment दिख रहा है आपके बिलकुल very good आप सभी लोग बहुत ही सही दे रहे हैं option D, option D, option D, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question की ओर, question Noe 7, question Noe 7 देखिएगा क्या कहता है कि 2011 की अनुसार कूट से सही उत्तर का चैन करें, देखिए अपने उत्तर प्रदेश की बात हो रही है यह याद रखिएगा क्योंकि हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश, computer और आपके साथ साथ GS के कुछ important question भी include किये हैं, तो यह फिलहाल के लिए UP की बात है, इसलिए आपको UP की अनुसार के सारे आकड़े ध्यान दे रहे हैं, जैसे पहला पॉइंट दिया हुआ है कि छेतरफल की दृष्टी से यह पांचमा बलाराज है, अरे नहीं भाई, इतना भी पीछे नहीं है, जनसंख्य का योगदान है, बिल्कुल सही, ऑप्शन C दिया हुआ है, इसका यौन अनुपात राश्ट्री ओसत से अधिक है, बिल्कुल सही, इसका बात है, इसकी साक्षर्ता दर्ब राश्ट्री ओसत से कम है, तो देखिएगा, यहां पर दिये गए ऑप्शन में से आपको बताना है कि यहां पर option कितने सही हैं पहला कूट दिया हुआ है एक और दो option B है दो और तीन option C है दो और चार and option D है तीन और चार फटा-फट से बताईएगा right answer क्या होगा आप में से कितने लोग बताएंगे यहां पर हमारे राद जी का लिंगा नुपात कितना है जैसा कि भारत का लिंगा नुपात है 943 वैसे भारत के साथ अपेक्चा उत्तर प्रदेश का लिंगा नुपात अधिक है या कम है फटा-फट से बताईएगा right answer क्या होगा साथ चर्ता दर में आपका राद जी आगे है या यौन अनुपात में राद जी आगे है फटा-फट से बताईए right answer चलिए question number 7 का रताईएंगे right answer देखिए हमने एक जवाब आपको दे दिया है कि option C यहाँ पर B बिल्कुल सही जवाब है और option A गलत है इसलिए option A के साथ-चाथ हमारा ये गलत हो जाएगा और ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें दो सामिल नहीं है अब बचा option B and C बताईएगा right answer क्या होगा बिल्कुल देखते हैं कितने लोग यहाँ पर सही जवाब देते हैं question number 7 के लिए question number 7 के लिए देखते हैं कितने लोग सही जवाब देते हैं 912 बिल्कुल सही 912 छेतरफल के नुसार से कम है मैं भारत का 943 है और UP का 912 है बिल्कुल सही देखिए यौन अनुपात राष्ट्री उसत से अधिक है नहीं तो बिल्कुल दूसरा और चौथा सही हो गया तो अप्शन C बिल्कुल राइट आंसर है अगले सवाल की और बढ़ते हैं question number 8 question number 8 देखिएगा क्या कहता है कि एक रुपे के भारती नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं ये आपका बहुत ही important सवाल है क्योंकि जनरली लोगों को यही जानकारी है कि जितने भी हमारे पास currencies है उन सभी currencies पर वित्तमंत्री के हस्ताक्षर होते हैं लेकिन सिवाए एक रुपे के नोट पर आपके सभी currencies पर आपको वित्तमंत्री के हस्ताक्षर देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए वित्तमंत्री के ने, गवर्नर के हस्ताक्षर देखने को मिलेंगे, तो गवर्नर यहाँ पर आपके वर्तमान समय में कौन है, आपको पता है कि अभी वर्तमान समय में गवर्नर कौन है, फटा-फट से बताईएगा गवर्नर कौन है, और गवर पर आपको मिलते हैं वित्तमंत्राले के सचिव के हस्ताक्षर ये आपका सवाल काफी इंपोर्टेंट है और आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बताईए कि वर्तमान समय में गवर्नर के पदपर कौन व्यक्ति हैं रिजर्व बैंक के गवर्नर जैसे आप बैंकों का बैंक भ दोनों से, फटा-फट से बताईए, नियायाइक जो भी हमारे डिसीजन्स हैं, उन पर वापस से विचार करने की वेबस्था ली गई है, कौन से रदेश से, यहाँ पर option A दिया हुआ है भारत से, option B Britain से, option C United States of America से, and option D है भारत और USA, भारत की नियायाइक वेबस्था है, तो ह option B and C, तो नियायाइक पुन्डा वलोकन की वेबस्था ली गई है, United States of America से, so option C for the Chandra is the right answer, अगला सवाल देखते हैं, question number 10, question number 10 आपके सामने है, कि भारत में स्वेत क्रांती के जनक किसे कहा जाता है, MS स्वामिनाथन को, वर्गीज कुरियन को, के अन बहल को, या BP पाल को, फ कर दीजे, अपनी अपनी संख्या को बढ़ा लीजे, यह last सवाल है, और इसके बाद science के लिए अतुल सर आ चुके हैं, और आप लोग सब science के questions देखिएगा, काफी important है, हमने आपको पहले कहा कि 35 questions में आपको अलग-अलग subjects को ध्यान देना है, इसलिए, GS आपके लिए काफी tough माना जाता है, लोगों को थोड़ा सा दिक्कते आती हैं, इसलिए आप subject को समझिए, एक-एक topic को clear करेंगे, तो इससे आपको आसान हो जाएगा, चलिए, आईए question number 10 देखते हैं, question number 10 का सही जवाब होगा, वर्गी स्कुरियन, question number 10 का सही जवाब होगा, भारत में स्वेत का करांती के जनक कहा जाता है, वर्गी स्कुरियन, चलिए, तो देखिये, स्वेत करांती दिवर्ष कब मनाते हैं, स्वेत करांती मतलब, स्वेत करांती का संबंध है, किस से, आप लोगों को पता होगा, दूध से संबंधित है, स्वेत करांती, और दुख्ध दिवर्ष के र जो हम लोग चाहते हैं कि आपको हर बार पता हो, कुछ नया हर बार आप सीखें और इस वज़े से हम लोग यहां पर हर बार प्रयास कर रहे हैं, प्रती संडे आपको मॉडल पेपर दिया जा रहा है और मॉडल पेपर के माध्यम से आपको लेकपाल का एक्जाम क्वालिफाई कराने का यह पूरा का पूरा हमारा इरादा है, तो हम लोग इसके लिए देखेंगे, यहां पर राइट आंसर ऑप्शन बी है, और 26 नवंबर को आयोजित क्या आता है, दुख दिवश, तो अब फटा-फट से आगे बढ़ते हैं, और हम लोग बुलाते हैं अर अतुल सर को जो आगे का सेशन कंटीन्यू करेंगे, तो थैंक यू सो मच, आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद तो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का चंद्रा इंसिट्यूट के ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर से हारदिक स्वागत है, तो दोस्तों अब शुरू हो चुका है आपके विज्ञान प्रशनों का जवाब, और आप सभी को बहुत ही कॉन्फिडेंस से जवाब देना है, और लास्ट में आप सभी को ये भी बताना है कि आपने कितने प्रशन दोस्तों सही किये थे, तो एक बार सभी लोग अपने अपने स्टैंडर्ड पर क्लास को अवस्से सेयर कर लें, क्योंकि आपकी संख्या ही डिसाइड करती है कि किसे भी टीचर का पफॉर्मेंस आपके पुसकर रावत, अपसर अहमद, अपरांजिता यादव, योगेंदर यादव, चांदनी मौरिया, सुकृता सिंग, वेरी गुड, पवन्त रिपाठी, आईए, दोस्तों पहला प्रशन आप से पूछा गया है, मैं नीचे से उपर के और बढ़ रहा हूँ, ठीक है, तो प् 46 के बजाए 47 गुर्शोत्र, और तीसरा विकल्प है कि गुर्शोत्रों की 23 जोड़ी में 3 गुर्शोत्र, और चौधा विकल्प दिया है कि गुर्शोत्रों की 21 जोड़ी में केबल 1 गुर्शोत्र, आप सभी को बताना है कि आपके according, यहाँ पर कौन सा जवाब सही है, तो एक बार आप सभी लोग कमेंट करके मुझे बताईए कि आपके according यहाँ पर कौन सा जवाब सही होगा 14 वे के लिए D option आया है, परुण सूर्यवनसी का, रिचा अगनी होतरी ने D option दिया है, कई लोगों ने D option दिया है, देखिए यहाँ पर आपका D option बच्चों गलत विकल् आप सभी लोग expression को ध्यान से सुने और option को ध्यान से पढ़ें, दोस्तों यहाँ पर लिखा है कि गुर्सूतरों की 21 जोडी में केवल एक गुर्सूतर और यही गलत है, यहाँ पर 3 गुर्सूतर होना चाहिए था, दोस्तों हर जोडी में 2 गुर्सूतर होता है, लेकिन Down Syndrome से ग्रसित जो रोगी होता है उसके 21 जोडी में तीन गुरसूत्र हो जाता है यानि कि दो पहले से था एक extra attach हो जाता है एक अतिरिक्त जुड़ जाता है और तीन हो जाता है वाई दो पहले से था एक अलग से जुड़ गया तो तीन हो गया लेकिन यहाँ पर D वले option में क्या दिया है कि किस्वे जोडी में केवल एक गुरसुत्र यही गलत है यहाँ पर तीन होना चाहिए था इसलिए आपका D option बच्चों सही नहीं होगा यहाँ पर आपका B option सही होगा B option क्योंकि 46 की बजाए 47 गुरसुत्र हो जाने पर मंगोली जड़ता या Down syndrome हो जाता है क्योंकि जब 21 जोडी में 3 गुरसुत्र हो जाएगा तो 23 जोडी गुरसुत्र होता है 23 दूना 46 और 23 दूना 46 यानि कि 46 तब होता जब 21 जोडी में 2 गुरसुत्र होता लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है कि केस्वे जोड़ी में तीन गुर्षूत्र हो गया है इसलिए हम यहाँ पर एक और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 45 गुर्षूत्र हो जाएगा तो बच्चों यहाँ पर जो आपका विकल्प सही होगा वो B-Option एक्जाक्ली सही विकल्प होगा यानि कि 46 के बजाए 47 गुर्षूत्र हो जाने पर मंगोली जड़ता या डाउन्स सिंड्रोम हो जाता है ठीक है तो सभी लोग एक बार B-Option के लिए कमेंट करिए ठीक है आईए नेक्स अगले प्रशन के बढ़ेंगे यहाँ पर आपसे अगर ये प्रशन पूछ रिया जाए कि डाउन्स सिंड्रोम की खोज किस ने किया था तो बच्चों हर सिंड्रोम की खोज उनके खोज करता के नाम पर रथे गए हैं डाउन सिंड्रोम की खोज अगर आपसे पूछे किस ने किया था तो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था बच्चों लंगडन डाउन लंगडन डाउन नामक वैज्यानिक ने डाउन सिंड्रोम की खोज किया था और इस सिंड्रोम से ग्रसित रोगी जो होते हैं वो बंद आपका प्रश्न है दोस्तों तेरहवा प्रश्न, तेरहवा प्रश्न आमसे पूछा गया है कि हारायड गंथी द्वारा श्रावित हार्मोन कैल सी टौनिन का प्रभाव पड़ता है पहला विकलब है रूधिर में पूटैसियम की मात्रा को बढ़ाना दूसरा विकल्प है रुधिर में कैल्सियम की मात्रा को बढ़ाना तीसरा है रुधिर में कैल्सियम की मात्रा को बढ़ाना और चौथा है कैल्सियम की मात्रा पर कोई प्रभाव नहीं तो यहाँ पर आपका जो B और C आप्शन है बच्चों वो एक ही जैसा है य यानि रुधिर में कैल्सियम की मात्रा को घटाना आप यहाँ पर लिखेगा, बाकि अब सारे options पर आप विचार करें, और comment करके बताईए कि आपके अनुसार यहाँ पर कौन सा जबाब सही होगा, ठीक है, चलिए, यहाँ पर बच्चों, 13 वे के लिए जो विकल्प आपका सह होगा, वो C option exactly, तहीं विकल्प होगा, C for Chandra Institute, C option यहाँ पर आपका सही है, बच्चों, ठारायड ग्रंथी के द्वारा जो स्रावित हार्मोन होता है, जिसका नाम है, कैल्सी टोनिन हार्मोन, यह हार्मोन जो होता है, यह ब्लेड में कैल्सियम की मात्रा को कम करता है, ब्लेड में कैल्सियम की मात्रा में कमी करना, इस हार्मोन का प्रमुख कारिय होता है, कन्फूजन कहां पर होता है, वो मैं आपको बता दूँ, एक ग्लेंड और होता है, जिसे बोलती है, पैरा थारायड ग्रंथी, बच्चों, पैरा थारायड ग्रंथी से, एक हार्मोन बन जिसे पैरा थाइरॉक्सिन हार्मोन करते हैं यहां से पैरा थाइरॉक्सिन हार्मोन का निर्माड होता है और यह जो पैरा थाइरॉक्सिन हार्मोन होता है यह ब्लड में कैल्सियम की मात्रा को बढ़ाता है कैल्सियम की मात्रा को बढ़ाना इसका प्रमुखकारी होता है तो कन काल्सिटोनिन हार्मोन और कौन सा हार्मोन ब्लड में कैल्सियम की मात्रा को बढ़ाता है तो वो है पैरा थायरॉक्सिन हार्मोन तो यहाँ पर कैल्सिटोनिन हार्मोन की बात किया था तो सीप और चंद्रा एस्सिट्यूट रुधिर में कैल्सियम की मात्रा को घटाना इसका म प्रिशन की ओर बढ़ेंगे बारहवे प्रिशन आप से पूछा गया है कि प्रश्न है इंसुलिन का स्रामर करने वाली रचनाएं है इंसुलिन का पिक्रिशन करने वाली कौन सी रचना है पहला है अगनासे की एलफा को सिकाएं दूसरा है अगनासे की बीटा को सिकाएं तीसरा है ग्रास नली की सलैस्मिका और चौथा है D यानि कि स्प्लीन या तिल्ली तो बच्चों यहाँ पर आपका C और D आप्शन तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि इंसुलीन हार्मोन का निर्माड अगनासय के द्वारा होता है और बच्चों इस अगनासय के बारे में आपने पढ़ा होगा कि अगनासय हमारे सरीर में एक प्रकार की ऐसी गरंथी होती है जो कि mixed होती है एक मिस्रित गरंथी होती है मिस्रित गरंथी का मतलब यह हुआ कि यह अंतह स्रावी और बहिस्रावी दोनों भागों से मिल करके बना होता है अन्तह स्रावी और बहिस्रावी यानि की इंडोक्राइन और इग्जोक्राइन दोनों होता है इसके बहिस्रावी भाग से बच्चों एंजाइम का निर्माड होता है इग्जोक्राइन पार्ट से एंजाइम बनता है copy में अपने जरूर note करिएगा ये सारे points और अंतहसरावी भाग से बच्चों हार्मोन का निर्मार होता है तो बहिसरावी भाग से क्या बनता है? एंजाइम और अंतहसरावी भाग से क्या बनता है? हार्मोन कभी कभी आपसे ये भी प्रशन पूछा जाता है कि इसका कितना प्रतिशत भाग बहिसरावी होता है और कितना प्रतिशत भाग अंतहसरावी तो 85 प्रतिशत भाग बहिसरावी होता है और 15 प्रतिशत भाग अंतहसरावी होता है और इसके अंतहसरावी भाग को बच्चों अंतहसरावी भाग को लेंगर हैंस की द्वीपिकाएं कहते हैं और ये जो लेंगर हैंस की द्वीपिकाएं होती हैं ये तीन प्रकार की कोशिकाओं से मिल करके बनी होती हैं तीन प्रकार की कुशिकाओं से मिल करके बनी होती है, पहला होता है alpha shells, दूसरा होता है beta cells, और तीसरा होता है delta cells, जो alpha cells होता है यहाँ से ग्लुकोगोन हार्मोन बनता है, ग्लुकोगन हार्मोन, बेटेसेल से बच्चो इंशुलिन हार्मोन बनता है और डेल्टा से सोमेटोस्टाटिन हार्मोन का निर्मार होता है तो आपका जवाब तो भी औप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा क्योंकि बीटा सिल्स जो होती है ये हार्मोन का इंसुलिन हार्मोन का निर्माड करती है ठीक है इंसुलिन हार्मोन का निर्माड करती है लेकिन अगर यही पर आपसे प्रशन पूछ ले कि इंसुलिन हार्मोन की कमी से कौन सा रोग होता है तो बच्चों इंसुलिन हार्मोन की कमी हो जाने पर आप सभी को पता है diabetes diabetes militis हो जाता है diabetes militis हो जाता है और इसमें शुगर की मात्रा बढ़ने लगती है blood में सुगर की मात्रा increase करने लगती है बढ़ने लगती है और इसी रोग को hyperglycemia के नाम से भी जाना जाता है तो insulin hormone की कमी होने पर blood में sugar बढ़ने लगेगा और जब sugar बढ़ने लगेगा तो diabetes mellitus हो जाएगा इसी को hyperglycemia hyper hyper का मतलब होता है जादा हो जाना और glycemia का मतलब होता है glucose का जादा हो जाना तो यहाँ पर beef और बाहु बली B option यहाँ पर सही विकल्प होगा screenshot लीजेगा और अगले person की और बढ़ेंगे 11 प्रिशन आपसे पूछा गया है प्रशन है कि निम्लमे से बीज वीहिन संभानिय पौधा कौन सा है यानि कि ऐसा कौन सा पौधा है जिसमें बीज नहीं पाया जाता लेकिन संभान उतक पाया जाते हैं प्रशन को अगर मैं सीधा बोलू तो प्रशन पुछा है कि कौन ऐसा पौधा है जिसमें बीज तो अनुपस्थित होता है नहीं पाया जाता लेकिन संभान उतक यानि conducting tissue संभान उतक पाया जाता है तो वो होता है बचों तेरीडो फाइटा यहाँ पर आपका सही होगा तेरीडो फाइटा प्लांट किंगडम का ऐसा वर्ग है जिसमें बीज नहीं पाया जाता लेकिन संभान उतक conducting tissue पाया जाती है पाधों में दो प्रकार के संभान उतक होती है एक होता है जाइलम और दूसरा होता है फ्लोएम जाइलम जो होता है यह जल का संभान करता है और फ्लोएम बच्चों भोजन का संभान करता है तो ए ऑप्चन यहाँ पर आपका सही विकल्प होगा दस्वे प्रिशन के और बढ़ेंगे दस्वा प्रिश्ण बच्चों दस्वा प्रिश्ण आपसे पूछा गया है कि बहु सूत्र या पॉलिसोम है तो वो राइबुसोम का समूह देखें बी आप्शन यहाँ पर सही होगा ग्रुपस ओ राइबुसोम को राइबुसोम का जो समूह होता है उसे पॉलिसोम कहती है और इसका कारिय होता है प्रोटीन सिंथेसिस में हल्प करना प्रोटीन का निर्माड करना ठीक है कभी कभी आपसे पूछा जाता है कि राइबुसोम का निर्माड कौन करता है तो तेर्बु सों के निर्माड जो होता है वो नूक्लियोलस के द्वारा यानि कि केंडरिका के द्वारा होता है। मैमिल्स के बलड में पाया जाता है देखे सुक्रोज ये तो गन्ने में पाया जाता है इसलिए इसे केन सुगर के नाम से भी जाना जाता है केन सुगर के नाम से जाना जाता है ग्लुकोज जो होता है ये उर्जा का प्रमुख स्त्रोथ होता है बच्चों मैं एक पॉइंट औ और भी बता दूं कि यह जो सुक्रोज होता है इसे हम लोग टेबल सुगर भी बोलते हैं इसे टेबल सुगर आपके PCS में पूछा गया प्रस्ण है कि निमलिकत में इसे कौन सा सुगर जिसे टेबल सुगर कहती हैं तो उसे सुक्रोज को कहा जाता है Laktoge milk sugar होता है ये दूध में पाया जाता है और दूध का मीठा पन इसी की कारण होता है C option आपका सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर Fructose को fruit sugar कहती है ये फलो में पाया जाता है और ये सबसे मीठा शगर होता है देखे मेरे मुझ से अभी एक ऐसा शब्द निकला जहां से मेरे मन में एक नया प्रश्ण आपको बताने के लिया गया है मैंने भी बुले सबसे मीठा पदार्थ अगर आप से पूछे कि सबसे मीठा पदार्थ कौन है तो सबसे मीठा पदार्थ के अगर बात करेंगे तो बच्चों उत्तर होगा सैक्रिन सैक्रिन जो होता है यह सबसे मीठा होता है लेकिन सैक्रिन बच्चों सुगर फ्री होता है इसमें सुगर नहीं पाया जाता अगर आपसे पूछे कि सबसे मीठा पदार्थ कौन है तो सैक्रिन लेकिन ये सुगर फ्री है लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे मीठा सुगर कौन है तो सबसे मीठा सुगर बच्चों फ्रक्टोज होता है और इसी को फ्रूट सुगर भी कहते हैं फलों की सरकरा कहत यह सबसे मीठा होता है और शहद में सहद में ये प्रचुर मात्रा में पाया जाता है तो सी आप्शन यहाँ पर आपका सही विकल्प होगा ठीक है चलिए नेक्स्ट अगले प्रिशन के और बढ़ें के वेरी गुड किसी ने बुला रटी फीशल ठाकुर बी एमस वेरी एक ग्लुकोज के तथा एक गैलक्टोज के अडवों के ग्लाइकोसिडिक बंधु द्वारा जोड़ेने से किसका अडव बनता है तो बच्चों ये जो सुक्रोज होता है इसके बारे में सुने मैं केबल एक ही ऑप्शन पर बात नहीं करूँगा मैं आपको सभी ऑप्शन पर डिस्क्राइब करूँगा जरूरी नहीं है कि आपसे एक्जाम में यही प्रशन पूछ लेगा प्रशन दो कुछ भी पूछ लकता है जैसे यहां पर ग्लुकोज दिया है ग्लुकोज और गैलेक्टोज दिया है कभी-कभी कुछ और भी पूछा जा सकता है तो प्लस प्रक्टोज से यानि कि glucose के दो molecules से मिलकर करके बना होता है ठीक है Ribose जो होता है ये DNA या RNA में पाया जाने वाला शुगर होता है ये nucleotiides में पाया जाता है nucleiotides में पाया जाता है nucleotiide में पाया जाता है और इसमें भी 6 carbon होता है इसलिए इसको hexose स्टुगर के नाम से जानते हैं तो देखी ग्लुकोज और गैलक्टोज पूछा था तो ग्लुकोज और गैलक्टोज जो होता है वो लाक्टोज में पाया जाता है B option हमारा यहाँ पर सही विकल्प होगा वेरिगोड आप सभी लोग यहाँ पर सही विकल्प दे रहे है B option सही है स्तात्वे प्रिश्ण के और बढ़ेंगे स्तात्वा प्रिश्ण आप से पूछा गया है ब्रायो फाइड्स को वनस्पति जगत का MPBIA कहा जाता है क्योंकि ये केवल भूमी पर उक्ती है ये मेड़कों के लिए मुख्य भूजन है ये जल के अंदर उकती है चौथा विकल्प है ये जल के समीप नम भूमी में उकती है तथा इनके निसेचन के लिए जल आवस्यक होता है तो कभी-कभी कुछ-कुछ प्रशन ऐसी होती है कि अगर आप जिनका विकल्प पढ़ें तो विकल्प को पढ़ने के बाद ही लग जाता है कि यही वाला विकल्प सही होता है कभी-कभी ऐसा होता है ना कि कोई-कोई प्रशन ऐसा होता है जिसका option जो होता है वो कुछ ज़्ञादा ही भौकाली होता है और उस option को सुन करके आपको लगता होगा कि ये वाला option सही होना चाहिए और सच में वो वाला option आपका सही भी होता है लेकिन science में कभी-कभी ऐसे में लोग गच्चा भी खा जाते हैं कभी-कभी जो option देख करके लगता है कि ये बहुत ज़ादा भौकाली है ये सही होना चाहिए और वो गलत होता है ठीक है तो खैर यहाँ पर जो डी वाला option है वो सही विकल्प है जो ब्रायोफाइटावर का पौधा होता है ये पाया तो नमी एवं छायादार स्थानों पर है लेकिन इसमें निसीचन के लिए फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर का होना जरूरी होता है तो यहाँ पर डी option स्तही विकल्प हो जाएगा ठीक है चलिए अगले प्रश्णी की ओर है छट्वा प्रश्ण आप से पूछा गया है छट्वा प्रश्ण बच्चो जोगर्फी से related प्रश्ण है प्रश्ण है कि निक्स ओलंपिया परवत किस ग्रह पर इस्थित है मैं आप सभी से गुजारिस करूँगा कि आप सभी लोगे ऐसे प्रश्णों का जवाब दे बहुत ही सिंपल सिंपल प्रश्ण जोगर्फी के करिब 6 प्रश्णों को ले करके मैं उपस्तित हुआ हूँ आपको बताना है कि निक्स ओलंपिया परवत किस ग्रह पर इस्थित है पहला है बुद्ध, दूसरा है सुक्र, तीसरा है प्रित्वी, चौथा है मंगल तो जल्दी से कमेंट करिए, छट्वी के लिए D option आया है ठाकुर BMS का D option exactly यहाँ पर सही विकल्फ हो जाएगा मंगल, निक्स ओलंपिया परवत मंगल ग्रह पर इस्थित है आईए पाच्वी नंबर पर, पाच्वी नंबर आपसे पूछा गया है कि स्ट्रॉम बोली किस प्रकार का ज्वाला मुखी है तो बहुत फेमस है, यह जो होता है बच्चों यह जागरत ज्वाला मुखी है सक्रिय ज्वाला मुखी होता है, ठीक है सक्रिय ज्वाला मुखी होता है, यह option यहाँ पर सही विकल्प होगा ठीक है और इसे भूमध्य सागर का प्रकास इस्तंभ भी कहा जाता है जो स्ट्रॉम बोली होता है इसे भूमध्य सागर का प्रकास इस्तंभ भी कहा जाता है इस टाइप की भी प्रशन आप से पूछे जा सकते हैं प्रकास इस्तंभ भी कहा जाता है तो ए आप्शन यहां पर आपका नहीं विकल्प हो जाएगा, ठीक है, जैसे आपसे कुछ और भी ज्वाला मुखी के नाम पूछा जा सकता था, आपसे पूछ लेता कि फ्यूजियामा कैसा ज्वाला मुखी है, क्राका टोवा कैसा ज्वाला मुखी है, तो ये सब बच्चों सुसुप्त ज्वाला मुखी होते हैं, जैसे फ्यूजियामा, क्राका टोवा, ये सब बच्चों सुसुप्त ज्वाला मुखी होते हैं, जो हमें मतलब अकसर सांत रहते ह लेकिन कभी कभी इस में से मतलब ज्वाला मुखी का लावा का उद्भव होता है ठीक है चलिए नेक्स्ट चाथी प्रश्न की और बढ़ेंगे चाथा प्रश्न आप से पूछा गया है प्रस्न है कि निम्लिकित में से कौन सा-दर्रा उत्तरा खंड में इस्थित है कोन सा दर् पहला है नाथुला दर्रा, दूसरा है तुजू, तीसरा है नीती, चौथा है बुर्जिल, आपको यहाँ पर बताना है कि आपके एकॉर्डिंग यहाँ पर कौन सा जबाब सही होगा, कि कौन सा इसका पेडियोफ आपको मिल जाएगा आस्तोस्त्रवेदी, परशान होने की ज उत्तराखंड में इस्थित है, और ये उत्तराखंड को तिबबत से जोडने का कारिय करता है, तिबबत से जोडता है, ठीक है, उत्तराखंड को तिबबत से जोडता है, और इसकी लंबाई होती है बच्चों, 5068 मीटर इसकी लंबाई है 5068 मीटर इसकी लंबाई है जो कि उत्तरा खंड को तिब्बत से जोड़ने का कारे करता है अब यह देखेंगे जो बुर्जिल जर्रा है दर्रा है सौरी बुर्जिल दर्रा यह बच्चोच स्री नगर स्री नगर को P.O.K. पाकिस्तान उकिपाइड कास्मीर जैसे गिलिगिट या बलुचिस्तान जैसे बलिस्तान भी इंगलिस में बुला जाता है बलुचिस्तान से जोड़ने का कारे करता मतब जोड़ता है कौन बुर्जिल दर्रा बुर्जिल दर्रा स्री नगर यह P.O.K. जो कि गिर्गिट और बलुचिस्टान को जोड़ने का काम करता है ठीक है और बचो यह जो तुझू होता है यह मरीपूर और म्यामार को जोड़ने का यह जोड़ता है मरीपूर प्लस म्यामार को जोडता है ठीक है तो निम्रिकित में से कौन सा दर्रा उतराखंड में इस्तित है तो कौन सा दर्रा उतराखंड में इस्तित है तो नीती दर्रा जो है वो उतराखंड में इस्तित है और उतराखन्ड और तिब्बत को आपस में जोडने का कारिय करता है ठीक है नाथुला दर्रा सिक्किम और तिब्बत को जोडता है सिक्किम प्लस तिब्बत को जोडता है ठीक है तो चलिए सीफ और चंद्रा यहाँ पर सही विखल्प है नेक्स्ट अगले प्रिशन के और बढ़ेंगे तीसरा प्रिशन आपसे पूछा गया है कि डोल ड्रम क्या है पहला है ब्यापारिक हवाएं दोसरा है भूमद रेखा के आसपास अल्पदाब का छेत्र तीसरा है बहुत अधिक आर्दरता वाला छेत्र चौथा है सांत समुद्रों वाला छेत्र तो डोल ड्रम जो होता है ये भूमद रेखा के आसपास अल्पदाब वाले छेत्र को डोल ड्रम बोलती है बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही विकल्प होगा ठीक है चलिए नेक्स्ट दूसरा प्रशन आपसे पुछा गया है कि यूरोप में कौन सी नदी कोईला नदी के नाम से जानी जाती है ऐसी कौन सी नदी है जो कि कोईला नदी के नाम से जानी जाती है बच्चों तो राइन नदी को कोईला नदी के नाम से जाना जाता है कोईला नदी के नाम से जाना जाता है B option सही विकल्प होगा ठीक है पहला प्रश्ण पहला प्रश्ण आपसे पूछा गया है कि आस्वान बांध निमलकित में से किस नदी पर इस्तित है नील नदी पर बिल्कुल बिना सोचे समझे A option यहाँ पर आपका सही विकल्प होगा तो बताईए बच्चों यहाँ पर आपने कितने प्रश्ण सही किये है मुझे comment करके बताईए और अब आपके लिए हिंदी की class चलेगी ठीक है तो आप लोग परशान ना हो बस मैं एक मिनट में आ रहा हूँ पूछ करके कि हिंदी वाले सरह कहां पर है तो बिलकुल बच्चों आप सभी के लिए हिंदी की class जस्ट आपके सामने दो मिनट में लाइव होने बाले है विजय विक्रम सर ठीक है हिंदी के लिए तो आप सभी लोग एक बर मुझे बताएं कि आपने कितना प्रश्ण सही किया था ठीक है और देखे मैं आपको बता दूँ कि किसी भी एक्जाम में सफल होने के लिए सबसे ज़ाजा जरूरी होता है वो होता है continuity आपके अंदर बच्चों निरंतरता होनी चाहिए आप अभी से ही अभी से ही अपना एक time table स्वयम create कर लें ठीक है और उस time table के अनुसार बच्चों आप daily workout एक continuity के तहट आप करते रहे और धीरे धीरे एक दिन ऐसा आता है जब आप continuously किसी कारे को लगातार करते रहते हैं तो एक दिन ऐसा आता है कि आपको पता भी नहीं चलता कि यार ये धीरे धीरे कैसे मेरा मतलब preparation बहुत अच्छे से हो गया है तो बिलकुल daily चंद्रा एंसिटूट हमेशा आपके लिए प्रतिबद्ध है हर संड़े को इस समय जो model पेपर आ रहा है वो आपके लिए एक बहतरीन collection रहेगा आप हमेशा copy pin लेकर के बैठें जो भी यहाँ के model पेपर या जो भी यहाँ के practice session आपको यह दी जाती है बच्चों उनका collection आपके पास होना चाहिए आपकी demand पर चंद्रा एंसिटूट टेलिग्राम पर भी PDF प्रोवाइड करता है और अभी इसका भी PDF आपको मिल जाएगा लेकिन आपकी एक जिम्मेदारी होती है मैं आपसे यह कह रहा हूँ कि आप copy pin लेकर के बैठे आप प्रश्णों को स्वयम लिख ले और उसका explanation भी आप अच्छे से देख ले ठीक है तो आप सभी को thank you so much कहीं जाईएगा नहीं बस हिंदी की class आपके सामने आने वाली है अनुझ मिस्रा का केबल 6 प्रश्ण रही है और ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है ठीक है तसी यादव का 10 सही है 14 में से very good आप सभी लोग एक बर और class को share कर ले विजय विक्रम सर जस्ट आपके लिए तुरंट लाइव होने वाले है गुड मॉर्णिंग सभी को आप सभी लोग आपके पास ये जो time है बच्चों इसमें class को जरूर share करें ठीक है प्राणवीर सिंग ग्रामीड विकास की class जल्द ही आपको provide की जाएगे अभी तो आपको practice दिया जा रहा है YouTube पर वो भी free of cost ठीक है उसकी class आपको app पर जल्द ही हो सकता है कि इसी हफते में यानि कि कल Monday चंद्रा एक सिट्यूट का जो एक हफते का schedule होता है वो Sunday को बनता है तो आज बन रहा है तो कल हो सकता है कि आपको इसके सोचना मिल जाए ठीक है आप पर भी class लिया जाएगा मैंने क्या कहा कि अभी आज इसका time table जो पूरा weekly schedule होता है वो Sunday को बनता है तो जल्द ही मतलब इसके इस पर जो है काम कर लिया जाएगा ठीक है मैं जस्ट अभी पता कर लूँ कि विजविकरम सर कितनी देर में live होने वाले हैं परशान ना हुआ ही में आएज़ णाएगा जो टाहर ऑड़े जो शी अत्रशյास अंवार जाएगा दले चराएगा ऑगाब का लूऑे जाएगी ऑगा संस्ट, किको थाऊडान, छो यूड़े ञूद, थावड़े नजूज舞र, जो इस तो लूएईट, विज खागई अार jáव Prof. झाल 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 तो बचो बस सर आख के लिए बिल्कुल लाइव होने वाले हैं क्योंकि थोड़ा सा वो सर यहाँ पर है नहीं वो मेरट से लाइव होंगे तो इसी वज़े से थोड़ा सा कुछ दिक्कतें आ रहे हैं तो परसान ना हो उसके लिए हो गया ना नमस्कार दोस्तों चंद्रा इंस्टिट्यूट के आनलाइन क्लास में मैं विजय विक्रम सिंग आप सभी प्यारे मित्रों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी भाई बहनों को गुड मॉर्निंग, सूप्रभात आप स्वस्त रहें, प्रसन रहें, मुस्कुराते रहें, हस्ते रहें, और जीवन में आगे बढ़ते रहें, आईए दोस्त आज की इस जोर्दास प्रैक्टिस स्रिंखला को प्रारम को मज़ा आएगा, रियल में सीखने के लिए बहुत कुछ है आपके बिल्कुल पैटर्न पर विगत वर्सों में जो प्रशन पत्र आएं हैं उनको समाहित किया गया है ताकि इससे देखिए आपको दो चीजे मिलने वाली हैं, नमबर एक आप ये जान ले कि किस लेबल के कोश्चन आते हैं, दूसरी चीज आप प्रशनों का अस्तर और प्रशन कहां कहां से आते हैं, इन दोनों चीजों को आप अच्छी तरीके से जान लें तो इसके लिए आईए आपके सामने यहां सब सुरू हो चुका है, तो हो जाईए तैयार बिल्कुल एकदम जो दाढ़ंग से और बस एक ही बात कहेंगे कि भया यह आपकी परिक्षा है, यह आपकी परिक्षा है और देखना है कि आप गुरु जी के लिए कितना सुवा सुवा इकठा कर लेते हैं, बस गुरु जी के लिए सुवा सुवा आप कितना इकठा कर कर लेते हैं यह आपके सम्मान की परिक्षा है और हम तो आपको पढ़ा रहे हैं तो आईए तो चलिए भाया अभी संख्या तो बहुत कम है अभी तो समझे रजाई से निकलने के बराबर भी संख्या नहीं है तो अब थोड़ा सा आप लोग तैयार हो जाएं और आईए शुरू करते हैं इस्तार बटे । को नम्बर एक आपके सामने मेरे बच्छे यह रहा रा यहां कोश्चन नमबर एक में कह रहे हैं कि भूष्वारी सब्द में कौन सा समास ही भूष्वात फूलवाडी का मतलब क्या होता है फूलों के लिए वाडी वाडी माने वाठिका मतलब वह वाठिका या वह स्थान जो फूलों के लिए बनाया गया है जो फूलों के लिए तो और मैं देख रहा हूं ना चलिए तब पुरुस का उत्तर क्या बात है समर चौहान जी पूजा ग और बिल्कुल जो भी भाईबान बी का आफशन दे रहे हैं डिया टोटली राइट वी इस दर राइट आंसर फुलवाडी का मतलब है फूलो के लिए वातिका या फूलो मैंने आपको एक चीज और बताया था कि समास में बहुत ज्यादा तोड़ा ही मत करो आप समास में बहुत ज्यादा तोड़ा ही मत करो आप जब ज्यादा तोड़ोगे तो ज्यादा मामला फंसेगा तो फुलवाडी फूलों के लिए वाड़ी या वाठिका क्लियर चलिए नेक्स हम चलते हैं कोश्या नमबर दो की और कह रहे हैं आदमी बनाना ये भाईया इसका नहीं बटा रहा हूं हँ ताहित का अ पर मुस्कुराइट लाओ और आगे चलो कर रहे हैं आदमी बनाना इस मुहावरे दिखो बिटा यहां मैं एक बात आपको बता दूँ चुकि इस मुहावरा आपके सलेवस में है तो एक बात आप हमेशा ध्यान में रखें कभी भी मुहावरों का डाइवेक्ट अर्थ नहीं ह होता है मुहावरे का सीधार जैसे अब यहां दिया है अन्य जीव का आदमी आदमी जैसा दिखना कृत्रिम ढण से आदमी की प्रांती रूप बनाना ठीक है तो मैंने आप से क्या कहा एक सिंपल सा फंड़ा आपको दिया और कोशन सॉल मैंने कहा मुहावरा हो या लोकोक्त जब सीधा अर्थ नीज वुता तो अलग सब से अच्छा व्यवहार सीखना लोग करते है अरे आदमी हो जाओ भग्वान ने मानो हो जाओ पर हमारे हाँ अधी में इसका बहुत अलग प्रियोग है हमने आपके बता दिया हमारे हां धंचरान मनें पनागे आदमी बनाए दे वहाँ सीखना ने वहाँ पूट देना है लेकिन यहाँ जो साहित्तिक प्रयोग हम करते हैं वह यही है ठीक है जो अवद वाले हैं वो समझ रहे होंगे कि गुरु जी कहाँ बता रहे हैं कोश्चा नमबर तीन अगनी का पर्यायवाची शब्द है अगनी का पर्यायवाची सब्द है उदक अरगव पिनुग पिगुन अनल देखिए आप लोग जानते हैं अनल और अनिल यह दो सब्दों का प्रयोग आप लोग जानते हैं कि अनिल जो होता है वो हवा के लिए प्र प्रयोग किया जाता है अनिल जो शब्द है अनिल अनिल सब्द जो है यह वायू के लिए प्रयोग किया जाता है और अनल सब्द जो है वो आग के लिए प्रयोग किया जाता है तो दीजदा उदक उदक माने मेधक होता है जल्वी होता है उदक का मतलब जल्वी होता है ठीक है क्लियर क्लियर पोर में डी हाँ अनल आग क्या बात है विजय कुमार जी प्रगती मौर्या जी सिखा सिंग जी प्रसान सिंग जी अनिरुध यादव जी ने तो चलिए हमें बस सब कुछ अच्छा लग रहा है थोड़ी सी यही संख्या मजा नहीं आ रही है तो थोड़ी सी पावर आप ही लोग हमारी पावर हो जब आप थोड़ा सा आप मन बनाए रहते हैं तो हमारा भी मन बना रहता है तो जड़ा एक बार मन बनाए रहिए आगे चलिए आगे चलिए भई आप 800-1000 लाइब थे आप गुरुजी के लिए इतना भी नहीं पहुंचा पाओगे आप विला स्वदेश विला फला विला विला माने घर होता है आयन है आयन निकेतल निकेल निकेल देखो विटा अगर यह सब्द निकेतन होता है ठीक है अगर यह सब्द निकेतन होता है तो यह पर्यायवाची घर का हो जाता अगर यह निकेल की जगा निकेतन लिखा होता है क्योंकि आप लोग जानते हैं घर ग्रिह निकेतन सदन नीलय आवास ने तो यह तो घर का पर्यायवाची होता ही है बिल्कुल थोड़ा सा सेयर करेंगे बी क्या बात है तो घर ग्रिह निकेतन सदन नीले आवास ये सब जो है घर का पर्यायवाची होता है पर यहां जो है यहां आप देख रहे हैं कि बिल जो है घर नहीं निकेतन नहीं निकेल लिखा है यहां क्या लिखा है निकेल लिखा है तो ध्यान देना ठीक है हाँ चेलिए तो यहां जो है यहां सदन गेह भवन धाम निकेतन ठीक है यह सब जो है आप देख रहे हैं तो यहां जो है हाँ आले भी होता है आले भी इसमें नहीं दिया गया है तो चेलिए यहां जो है बीजदर राइट आंसर क्लियर चलो आगे चलते हैं और उसमें एक सब्द और भी है आयन माने भी घर होता है जैसे लोग काते हैं नहीं क्रिष्णा आयन महा काव्य तो क्रिष्णा देखो मैं यहां एक बात एक बार और फिर से आपको बता दूं याद् ना फिर बाद में आप परिसान होगे आप कहोगे कि गुरु जी ऐसे नहीं ऐसे है ठीक है देखो इसमें आप एक काम और भी कर सकते हैं दोस्त यहां आप जो है इस सब्द को भी ले सकते हैं जैसे कहा जाता है ने करिश्णायन क्रिश्णायन मतलब क्रिश्ण का आयन क्रिश्ण का घर क्रिश्ण का घर जिसमें तो बल्कि आप एक काम करिए कि यह विलाचिला रहने इंग्रेजी का यह पर्यायवाचिय तो है बट यह अंग्रेजी का सब्द है इसलिए आप ज्यादा सहिए कि आयन कर लीजिए जैसे कर दोनों में यह जो है वह एग्रेजी सब्द क्लियर हो क्या बेटे चलो आगे चलते हैं प्रस नंबर पांच का रहे हैं सुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए अस्प्रिश्यत अस्प्रिश्यता स्प्रस्यता स्प्रस्यता देखे यह अस्प्रिश्यत नहीं ता होगा इस दर राइट आंसर आपको पता है अस्प्रिश्यता, अस्प्रिश्य सब्द में ता प्रत्य लगा है, ठीक है, अस्प्रिश्यता, ये लिखा जाता है, अस्प्रिश्य और इसमें लगता है ता, तो ये बन जाता है, अस्प्रिश्यता, अस्प्रिश्यता ये, चलिए, आगे आसान कोश्चन है, कौन सा सब्द अनंत सांत अनुग्रह आग्रट अब ये परशन ही ऐसा है कि जो है अच्छे अच्छे को जो है परिशान कर दे अच्छे अच्छे को जो है ये तो सही है आक्रिष्ट निक्रिष्ट होता है ठीक है लेकिन ये आक्रिष्ट का निक्रिष्ट नहीं होता है उत्क्रिष्ट का निक्रिष्ट होता है आक्रिष्ट का अनाक्रिष्ट होता है अनाक्रिष्ट तो ये तो ये भी गलत है अनंत का सांत होता है ये सही है अनुग्रह का आग्रह हो सकता है, इसलिए B is the right answer, आक्रिष्ट का अनाक्रिष्ट, निक्रिष्ट ना, उतक्रिष्ट का निक्रिष्ट होता है, ध्यान दीजेगा बेटे, उतक्रिष्ट सब्द जो होता है, उतक्रिष्ट का निक्रिष्ट होता है, ठीक है तो यह क्रिय से रहेगा यार तो उपक्रिष्ट का निक्रिष्ट होता है क्लियर ओके छलिए अनुरूप का विलोम शब्द है अनुरूप का विलोम शब्द है प्रतिकूल अनुरूप प्रतिरूप A and C दोनों दिखिए अब इसमें अनुरूप देखिए प्रतिकूल यह तो हो नहीं सकता अनुरूप का प्रतिकूल तो हो नहीं सकता प्रतिरूप ठीक है अनुरूप प्रतिरूप ठीक तो लिबट यह नहीं है तो यह वाला आफशन नहीं होगा C is the right answer clear? चलो सुरेश गीत गारहा था यह काल की द्रिश्टी से कैसा वाक्य है भूत काल है वर्तमान काल है अपून भूत काल है इनमें से कोई नहीं सुनो बेटा देखो आपको दो जुगार बताता हूं बिल्कुल कभी जिन्दगी में गलत नहीं होगा कभी जिन्दगी में मिश नहीं होगा कभी गलत नहीं होगा मैं एक बार आपका कमेंट भी ले लूँ मैं देख लूँ कि आप आपक्या अपना सही उत्तर बता रहे हैं फिर उसके बाद मैं आगे आपको बताओं एक आपका व हाँ, C का अंसर बहुत से भाई, क्या बात है यार, चेले मेरे तेज हैं, चेले मेरे तेज हैं, अब देखो, कुछ भाई बहन A का अंसर दे रहे हैं, कुछ C का अंसर दे रहे हैं, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ, जो A का अंसर दे रहे हैं, वो गलत हैं, जो C का अंसर दे रहे हैं वो बिल्कुल सही है यार एक बात बताइए जिस उत्तर में क्लियर्टी ज्यादा होती है स्पष्टता ज्यादा होती है वहीं उत्तर हमेशा मानने होता है और जो क्लियर्टी असपष्टता वह पूर्ण भूत के तो बहुत से भेध हैं जैसे आप किसी चौराहे पर जाते हैं तो आप से कोई पूस्ता है कि भाईया कौने गाहों से हवां तो आप अपने गाउग का नाम बता देते हैं तो घाव के नाम से आपकी पाचान की नहीं हो क्योंकि गाउँ में तो बहुत से लिग रहते तब वह जरूर्ण पूस्ता है केकर्हे सबसे सही उतर है कि हम फला के लड़के हैं वही काम प्राम सेस्टाशने हैं वही करना झाल को झाल के लड़के हैं वही काम जड़के हैं वही हैं? झाल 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 दोस्तों ये थोड़ी सी दिक्कत आई आवाज की तो दोस्तों बस चलिए देखते हैं अगर एक आग दो कोश्चन और खिच जाए अगर एक आग दो कोश्चन और खिच जाए जल्दी जल्दी अगला है कोश्चन नमबर नौ वर्तमान गाल के कितने भेद होते हैं तो आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि वर्तमान काल जो होता है वर्तमान काल के जो है पांच भेद होते हैं वर्तमान काल के इसमें दिया ही नहीं है, वर्तमान काल के चार को पांच कर लो, सामान या वर्तमान, भूत काल के देखो, तरीका मैं बता दू, जो लोग मात्रा गिनना जानते हैं, वो देख लो बेटा, भूत काल लिखा है, दो, एक, टीन, दो, पांच, एक, श, भूत काल की 6 मात्रा, 6 मात्रा माने 6 भेद, और भूत से 1 पहले वर्तमान आता है, जैसे 20 से 1 पहले 19, तो आप कैसे 19 लाते हो, 20 में से 1 घटा देते हो, तो भूत से 1 पहले वर्तमान आता है, तो 6-1 is equal to 5, 5 भेद होते हैं, चलिए, ठीक है, फटा-फट आगे बढ़ेंगे, कोश्चन नमबर 10, कह रहे हैं, वचन की द्रिष्टी से 1 वचन है, कौन सा है, होट, आप जानते हैं, बहुवचन होता है, पुलिस दर्सन समाचार, पुलिस एक बचन है, होट दर्सन समाचार बहुवचन है, कोश्चन नमबर 11, चाकू सब्द का बहुवचन होगा, चाकूएं, चाकूओं, चाकू, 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 बहुवचन होता है, ठीक है, चाकूओं नहीं होता, चाकूओं कोई सब्द नहीं है, ठीक है, बहुत से चाकू, बहुत से चाकू, इस तरह से लग किया तो यहां जो है अल्रेडी उसका बहुपुचन क्यों ही होता है क्यों नंबर 12 यह मेरा कण है गजब हो यह मेरा कण है पर नहीं घर है में कारक है कारक है संबंद कारकmarhow Medhat घर संबंद बन रहा है कि नहीं मेरा घर है ठीक है चलिए next question number 13 वह अगले साल आएगा वह अगले साल आएगा इसमें कौन सा कारण है अब देखिये अगले साल आएगा इसका मतलब कहीन कहीं अलगाओ हो रहा है कि नहीं भै अभी यहां है अभी यह अगला साल जितने भी दिन और जब अलगाव हो रहा है तो अपादान कारत निमलिखित में इस्त्री लिंग सब्द पहचानिये इस्त्री लिंग सब्द पहचानिये समुदाय बढ़ा है गवरों बढ़ा अस्विनी लगी तंसार बढ़ा संसार जो भी है ठीक है, तो she is the right answer, clear, question number 15, हल्दी सब्द का तत्सम है, हल्दी सब्द का तत्सम है, मैं एक बार जाना चलिए, आगे देखते हैं, हल्दी सब्द का हरिद्रा होता है, ठीक है, हल्दी का हरिद्रा होता है, question number 16, केशट, केशट नहीं है बेटा, ये केवट है, केवट का कैवर्ट होता है, केवट का कैवर्ट होता है, question number 18, सुद्धवाक के पहचानिये, ध्यान रखना, राम ने आम खाया यह सुद्धवाक के है, क्यों? सीता को राम ने बन भेजा, अब यहां राम भेजने का काम कर रहे हैं, राम करता हैं, तो राम यहां रहेंगे, मैंने पुष्टक खरीदा है, खरीदा नहीं, खरीदी है, उसको तुमने क्यों मारा, तुमने उसको क्यों मारा? तो इसलिए A is the right answer Question number 18 सुद्ध वाक्य का चैन कीजिए किसी आदमी को भेज दो किसी भी आदमी को भेज दो किसी भी आदमी को भेज दे दे नहीं यहां दे हैं किसी भी आदमी को भेज दो वह कहना आपकी गलती है इसमें से कोई नहीं किसी आदमी को भेजने क्योंकि जब आप किसी लग गया तो भी की कोई जरूरत नहीं है ठीक है अगर किसी ठीक है किसी लग गया तो भी की कोई जरूरत नहीं है वह कहना आपकी गलती है यह कहना आपकी गलती है तो यह दर राइट आंसर कम से कम हम 20 कोश्चन कवर करा दें थोड़ी सी दिक्कत आ रही है माईक में अंबक सब्द पर्यायवाची है अंबक आँख का पर्यायवाची होता है किसका पर्यायवाची होता है बेटे आँख का कोश्चन नमबर 20 किस सब्द का अर्थ पतंग नहीं होता है ध्यान रखना पतंग माने पक्सी भी नौका भी सूरे भी तुंग नहीं होता है तुंग का मतलब होता है झाल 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 प्रवेन सिंग आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों कुछ टेक्निकल तकनीकी समस्याओं के कारण बीच बीच में जो है दिक्कते आई चले दोस्तों हम लोग प्रस्ण देखते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं आज का मैंने मैत का जो पहला प्रस्ण लिया है एक बेहतरीन प्रस्ण है और अकसर परिच्छाओं में पूझा जाने वाला प्रस्ण है सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है सब कुछ क्लियर है एक बार कमेंट करके बता दीजे दोस्तों लिखा गया है कि बाद 15 वस्तुओं का क्रेमुल 10 वस्तुओं के बिक्रेमुल के बराबर है तो प्रतिसत लाभ ग्याद कीजिए बहुत सांदार तरीके से आपको बताता हूँ कुछ भी नहीं है एक सामान इसा प्रशन है आप देखेंगे तो आपको मजा आजाएगा मेरे प्यारे दोस्तों X,Y,Z ये सब मानकर हम अपना समय बेर्थ नहीं करते रीजन ये कि जब हम सब प्रशनों को X,Y से मानकर लगाते हैं उसके लिए टाइप और टाइम दोनों होना चाहिए मेरे पास हर टाइप का कुश्चन होना चाहिए और टाइप होना चाहिए तो दोस्तों देखें करना कुछ नहीं है यहां सीधे आप बस इतना लिखिएगा कि 15 वस्त जो है उसे क्रे लिख लेजिएगा 15 क्रे बराबर है 10 विक्रे के देखिए प्यारे दोस्तों जो 15 क्रे है वो बराबर है 10 विक्रे के तो क्रे अनुपात विक्रे क्या हो जाएगा तो क्रे अनुपात जो विक्रे होगा मेरे प्यारे दोस्तों हम इनकी तुलना करेंगे जब तुलना करेंगे तो क्रै की मान यहां से देखिए क्रै की वैलो 10 आ जाएगी और मेरे प्यारे बच्चों भी क्रै की वैलो कितनी आ जाएगी 15 यदि आप कोई बस तो 15 में बेचते हैं और आपने 10 रुपए का खरीदा है तो निश्यत तोर पर आपको प्रॉफिट होगा कितने रुपए का 5 रुपए का प्यारे बच्चों लाब प्रतिसत बराबर हम सभी जानते हैं कि जितने का लाब हुआ बटे जितना उसकी कास्ट प्राइस थी और इंटू में 100 किया तो तुरंत मुझे मिल गया 10, 50, 50% आप्सन नमबर C तो जिन लोगों ने इसका उत्तर 50% दिया है उन सभी का बिल्कुल सही है बिल्कुल सही जवाब है भाई बिल्कुल सही जवाब है सभी का एक बार पुना बहुत-बहुत श्वागत है ठीक है 50% बहुत रामसेवक निशाद की बहुत-बढ़े है उत्तर है भाई आपका शिखर सिंग जी विपिंडावद जी प्रग्या गुपता जी रामसेवक निशाद जी ससीयादो जी सभी का सभी का बेहतरीन जवाब चली आई दोस्तों अगले प्रश्ण पर आपको लेकर चलते हैं आज के लिए कुशन नंबर दो आपके स्क्रीन पर ये रहा ध्यान से देखिएगा एक वर्ग के अनतह बृत और परिबृत के छेत्रफल का अनुपात क्या होगा एक वर्ग के अनतह बृत एक दम बढ़िया से आपको बताते हैं एक बर्ग हो गया इसके अनतह बृत मैंने बनाया तो अनतह बृत ये हो गया और एक वही बर्ग है लेकिन उसके पर बृत बनाया गया है अब भी आप समझ लेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं दोस्तों यदि मैं तो यहां भी तो वही भुजा बराबर होगी अर्थात इसका जो ब्यास होगा वो ये होगा और अगर बृत का ब्यास ए है तो रेडियस त्रिज्जा होगी ए बाई टू और मेरे प्यारे दोस्तों हम सभी लोग जानते हैं आप भी जानते हैं ब्रित्य का छेत्रफल होता है पाई आर का स्कॉर तो पाई तो पाई रहेगा लेकिन आर की जगा दोस्तों ए बाई टू का स्कॉर लिखेंगे तो कितना आ गया आपको पता है मैं धर लिख देता हूँ ये हो गया ए स्कॉर पाई बाई कितना आ गया मेरे प्यारे बच्चों फोर तो किसी बर्ग के जो अंतह बृत्त का छेत्रफल हुआ वो A स्क्वाइर पाई बाई फोर हो गया अच्छा अगर मैं यहां बर्ग की भुजा A लो तो दोस्तों जो बर्ग का बिकन होगा वही बृत्त का ब्यास होगा ध्यान से देखिए कहने का मतलब बर्ग का बिकन ही बृत्त का क्या है बृत्त का ब्यास है तो दोस्तों बर्ग का बिकन होता है भुजा रूट टू तो यही बृत्त का ब्यास है जब यह ब्यास है तो त्रिज्जा क्या हो जाएगी इसका आधा अब आप बताएं छेत्रफल क्या होगा पाई रहेगा आर का स्कॉयर तो ए रूड टू बाई टू का होल स्कॉयर मेरे प्यारे बच्चों ये हो गया टू ए स्कॉयर पाई बाई फोर अब देखिए मामला एकदम क्लियर है सब कुछ आपके आँखों के सामने है दोस्तों ये देखिए लिखा है कि अंतह बृत्य का छेत्रफल है ए स्कॉयर पाई बाई फोर और बाई बृत्य का छेत्रफल है टू ए स्कॉयर पाई बाई फोर तो भईया फोर से फोर कट गया इससे ये कट गया तो कौन सा आप्सन निकल कराया आप्सन नमबर फर्ष्ट ए एक रेशियो दो कहने का मतलब किसी बर्ग के अंतहव्रित्ट और बाहव्रित्ट के छेत्रिफल का जो आपको रेशियो मिलेगा वो हमेशा होगा वन रेशियो टू, एक अनुपात दो काफी दोस्तों ने दिया है, एक तरब से भाई, लाजवाब उत्तर दिये है, नीरत जी बहुत से लोगों ने एक तरफ से सही जवाब दिया है। बिल्कुल एक अनुपात दो ही होगा। बिल्कुल बिल्कुल ससी आदो जी साम को साथ बजे पर चल लए ठीक है। जामेटरी का प्रेश्ण है यदि OA एक दिया है दस तो आप इसमें लिख लिजिए कि OA बराबर दस सेंटीमीटर OA एक तोगा सा गलत टाइप है AC ये जो है AC की बैलो दिया है 16 तो दोस्तों जब इस से इस पर लंब डालेंगे तो ये हो जाएगा कितना 8 हो जाएगा अब ये OA की बैलो दिया है कितना 10 दिया है क्लियर मेरे प्यारे बच्चों अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान दे तो एक समकोण त्रिभुज है ये बस दिया है ये भुजा 8 हो गई इसे हम लोग कहते हैं लंब और लंब बराबर होता है कर्ण का बर्ग माइनस आधार का बर्ग याद होगा पाइथा गोरस पर में और रूट लग जाएगा तो दोस्तों कर्ण इसमें दिया है 10 का बर्ग और माइनस 8 का तो दस दहमा 100 और 8 हठाई हो गया 64 तो दोस्तों रूट में 30 स्तिक्षाया जो की बराबर है 6 के तो ये किस भुजा की माप कितनी है इस भुजा की माप है 6 आप्सन नंबर कौन सा आप्सन नंबर है आपका बी क्लियर भाई सभी दोस्तों को क्लियर बहुत बढ़िया जिनों इन सिंग जी शसी यादो जी प्रग्या जी आभा यादो जी संतोष कुमार जी समर चौहान जी राम सिवक निसाद जी रोहिश शुकला जी बहुत बढ़िया ससी यादो जी बहुत अच्छा बहुत अच्छा चलि दोस्तों ले चलते हैं कुश्य नंबर 4 पर जहां भी है एक्स प्लस 1 बाई एक्स इसकल टू के तो कहता है कि एक्स स्कॉयर प्लस 1 बाई एक्स स्कॉयर और एक्स क्यूब प्लस 1 बाई एक्स क्यूब का मान ग्याद कीजिए तो दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि स्कॉयर के लिए दोनों पच्छों का बर करते हैं और घन के तो यह n square minus 2 हो जाता है और अगर cube चाहिए तो n का cube minus 3n हो जाता है जहां n जो है वो value है कितना 2 ठीक है मेरे भाई कहां से आया n square minus 2 जहां 2 लिखा है वहाँ n लिखकर दोनों पच्छों का बर कर दीजिए तो मिलेगा n square minus 2 cube कर देंगे तो n cube minus क्या मिलेगा 3n दोस्तों तो यहां 2 तो यहां देखो भाईया मैंने 2 का square minus 2 कर दिया अभी एक और rule बताता हूँ यहां 2 का cube और minus 3 गुड़े 2 कर दिया तो मेरे प्यारे दोस्तों यह 2 आया और यह भी देखो भाईया 2 दुनाई 4 दुनाई 8 दो ही आएगा तो बैलो कितना आएगा 4 आएगा option number B एक और सरल तरीका कौन सा तरीका देखिए दोस्तों यह समी करन को संतुलित करने के लिए यक्स का मान हमेशा एक आपको put करना पड़ेगा एक रखना पड़ेगा तो जब यहां एक रखे हैं तो यहां भी एक रखेंगे तो एक का square यह यहां एक का cube और यहां भी एक का cube इसकी भी वैलो दो आ गई तो दो दुनाई कितना हो गया दोस्तों चार हो गया क्लियर बहुत बढ़ी है जिन्नोंने चार उत्तर दिया है बहुत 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 ब एक रख कर भी कर सकते हैं ठीक clear चली ले चलते हैं दोस्तों आज के question number next पर अर्थात question number 5 पर ध्यान देंगे कि पच्वाप्रस्ण क्या कहता है मेरे प्यारे दोस्तों ये लिखा है a plus 1 by a यहाँ a है a plus 1 by a का whole square बराबर 3 है तो दोस्तों a plus 1 by a ये बराबर क्या हो जाएगा इस पर root लग जाएगा लगेगा की नहीं लगेगा आप बताओ लगेगा अब cube निकालने के लिए n का cube minus 3 n करते हैं हम लोग clear अभी बताएं तो देखो root 3 का आप cube करिए और minus में 3 root कितना करिए 3 करिए देखिए क्या आता है 3 root 3 और ये भी तो भाईया 3 root 3 ये है तो 3 root 3 3 root 3 किसके बराबर 0 के correct option कौन सा सही है option number 1 ये मैं समझा दो आए root 3 का 3 बार आपको multiply करना है तो 2 बार में 3 बाहर आ गया और ये हो गया और मेरे प्यारे बच्चे यहाँ भी n की जगा आपको क्या put करना था ये न की जगा 3 ये देखो n की जगा कितना put करना था n की value कितना आपने किया था root 3 clear तो इस तरह इसकी value क्या आ गई 0 बढ़ते हैं काफी लोगों ने इसका भी सही जवाब दिया है भाई जिन लोगों ने दिया है एक बाद नाम जरूर लेना चाहूंगा प्रग्या गुप्ता जी का बिल्कुल सही जवाब है मृतुन्जे कुमार जी का बिल्कुल सही जवाब है प्रवेश कुमार जी बिल्कुल सही ससीयादो जी आभावादो जी सभी दोस्तों का बिल्कुल एक तरब सिक्दम correct answer आया है एकाज लोगों का इधर उधर हुगा है तो उतना माना जाता है कि भाई जल्दबाजी में भी हो जाता है कभी कबार लेकिन ठीक है बहुत बढ़े अउत्तर दे रहे हैं चलिए अगले पे चलते हैं कुशन नमबर 6 की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं छठा प्रशन क्या है परसेंटेज का प्रशन है मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान से देखिएगा कहता है किसी परिच्छा में 52% हिंदी में 42% अंग्रेजी में फेल हुए 17% दोनों बिसेओं में फेल हुए तो कितने परसेंट बिद्यार्थी दोनों बिसेओं में पास हुए देखिए सीधा सीधा करना चाहें तो 52 इसमें फेल हुए 42 इसमें फेल हुए और 17 दोनों में तो बाबु जो दोनों में फेल हुए हैं वो कहां से हैं वो इन ही में से तो हैं तो ये कितना हो गया देखिए दो दो हो गया चार 94 माइनस 17 लोग फेल हुए तो 14 में से 7 गया 7 8 में से 1 गया 7 77 परसेंट लोग फेल हुए तो मेरे प्यारे बच्चे पास कितने हुए परसेंटे 100 का होता है 77 फेल हो गए तो 3 आया और 2 आया तो जो पास हुए है कितने परसेंट पास हुए option नमबर C 23 परसेंट देखा जाए वही उत्तर किसने किसने जवाब दिया सही समन ने दिया है अरविंद जी ने दिया है रामसेवक निसाथ जी ने दिया है भविता जी ने दिया है रोहिज जी ने दिया है ससी आदो जी ने दिया है सुदीर जी ने दिया आमिजी ने चलिए बहुत बढ़िया चलिए दोस्तों कुश्चन नमबर 7 पर आपको ले चलते हैं देखिए अगला प्रेश्चन क्या कहता है कुश्चन नमबर 7 की बात करते हैं कि 7 क्या कहता है लिखा हैं दो संख्या हैं तिसरी संख्या से 25 प्रतिसत और 20 प्रतिसत कम हैं ध्यान दिजीगा दो संख्या हैं तो मैंने पहली संख्या ले लिया दूसरी संख्या ले लिया और कौन सी संख्या ले लिया तिसरी संख्या ले लिया कहता है दो संख्या हैं क्रमसा तीसरी संख्या से पचीस और वीस कम है तो आप इसे सौ माल लीजिए क्रमसा का मतलब होता है क्रम से तो पहला पचीस परसेंट कम है तो सौ में से पचीस घटा देजिए दुसरा वीस परसेंट कम है तो यह असी हो गया और सरल करना है काट बीजिए किस से जिस से कट रहा हो ना काट ना हो तो मत काट ये आपकी इच्छा पर देखे कहता है पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रस्षत है तो पहली संख्या 75 है दूसरी संख्या से तुलना करने को कह रहा है और गुड़े क्या सो बीस चोग कसी बीस पंचे सो ठीक है पचाम पचीस पांग सते 35 और 35 दो 37 बटे कितना चार तो ये चार नवाई 36 एक 37 चार तियाई बारा तीन पंद्रा चार सते 28 और 4 पंचे 20 ये है 93.75 परसेंट करेक्ट एंसर है option number D बताएं इसका भी उत्तर लोगों ने दिया है बहुत बढ़िया भाई जिनों ने दिया है अच्छा दे रहे हैं जो लोग भी दे रहे हैं अच्छा उत्तर दे रहे हैं चलिए आगे बढ़ा जाए question number 8 की तरफ चलते हैं आठवा प्रशन क्या कहता है जरा आठवा प्रशन पर ध्यान देते हैं किसी संख्या का 18 परसेंट 75 के 12 परसेंट के बराबर है तो संख्या पूछा है तो संख्या मान लिजिए यक्स यक्स का 18 परसेंट बराबर है 75 के 12 परसेंट के मैंने कुछ गलत तो ना लिखा किसी संख्या का 18 परसेंट 75 के 12 परसेंट ये कट गया सहिए भई 6 तरीक 18 और 6 दुनाई 12 तीन से कट गया 3 एक के 3 स्वरी तीन दुनाई 6 तीन पचे 15 तो यक्स की वैलो कितनी आई 50 तो वो संख्या बराबर है किसके ओप्सन नमबर एक के अर्था 50 के क्लियर चली कुश्य नमबर 9 क्या कहता है आए देखा जाए कहता है किसी संख्या में 10 प्रतिसत की ब्रिद्ध की जाती है और फिर उसी संख्या में 10 प्रतिसत की कमी कर दी जाती है तो अंतता कितना प्रतिसत का परिवर्तन होगा मेरे प्यारे बच्चों अगर होने वाली बृद्धी और कमी समान हो तो यक्स इसक्वायर बटे 100 का प्रयोग हम कर सकते हैं और इसमें कभी प्रॉफिट नहीं होता हमेशा घ्राता होता है क्यूं होता है बिल्कुल समझाता हो तो दोस्तों ये हो गया 10 का इसक्वायर बटे 100 तो ये आया आपका 100 बटे 100 जो की दरसाता है एक प्रतिसद की कमी को अच्छा मन में भी तो उठ रहा होगा कि ऐसा क्यूं होता है नहीं उठ रहा है ऐसा क्यूं होता है जानना है आईए बताते हैं दिखाता हूं आपको मान लिजीए 100 है 100 को आप 10% बढ़ा दिये तो 110 हो गया अब इसे 10% घटाने का मतलब 110 गुड़े 90 बटे 100 हो गया तो फाइनली आया कितना 99 तो यहीं कहता है कि फाइनली परिवर्तन कितना हुआ तो भाई क्या हुआ फाइनली परिवर्तन एक प्रतिसद की क्या आगई कमी तो जब समान बृद्धी और समान कमी होगी तो हमेशा और हमेशा कमी आएगी चलिए आगे बढ़ा जाए अगले प्रेशन की ओर चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों अगला प्रेशन कहता है किसी बस्त के मुल में 25 प्रतिसद की कटवती की गई तो ये बताए कि इसके आरंभिक मुल पलाने के लिए कितने प्रतिसद की ब्रिद्धिकरनी होगी दोस्त एक वस्त की कीमत है 100 रुपया 25 प्रतिसद घट गई तो हो गई कितना रुपया 75 रुपया मेरे प्यारे बच्चों वो कहता है कि नए मुल पर वापस जाना है तो बताए कितने की ब्रिद्धी होगी तो आप कहेंगे कि सर 75 से 100 पर चलना है और जब 100 पर चलना है तो आपको ब्रिद्धी 25 की करनी पड़ेगी पचीस की ब्रद्धी कितने में पचहत्तर में और परसेंट चाहिए तो गुड़े सो तो ये भाईया आएगा तैते सही एक बटे कितना परसेंट तीन परसेंट करेक्ट अंसर है आप्सन नमबर सी इनी प्रशनों को आप रटते हैं कि एक्स बटे सो धनी एक्स या एक्स बट करता है अगर हम सारे प्रशनों को रट कर ही एक्जाम देने जाएंगे तो पक्का ना भूलेगा कि नहीं भूलेगा से और भूलेगा भई चली बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों कुश्यन नमबर 11 की कुश्यन नमबर 11 में क्या कहता है बहुत बड़िया प्रश्न है कई प्यार आया है कई एक्जाम में आया है प्यारे बच्चों कहता है कि एक बटे बारा एक बटे पन एक बटे बीस एक बटे तीस एक बटे तीस ठीक है एक बटे बारा को मेरे प्यारे बच्चों अगर हम इतना LCM लेने लगे तब तो भाईया मेरा गरवर हो जाएगा और देखो यहाँ 90 होना चाहिए तो हम करते क्या है कि इनका फैक्टर कर लेते हैं एक बटे बारा का मतलब तीन गुड़े चार एक बटे बीस का मतलब चार गुड़े पाँच ऐसे तीस का मतलब पाँच गुड़े छे 42 छे गुड़े साथ 56 गुड़े आठ 72 आठ गुड़े नौ और 90 मेरे प्यारे बच्चों 9 गुड़े 10 हो गया अच्छा ऐसा किये क्यों ऐसा मैंने किया क्यों भाई ये भी तो हमें आपको जानना पड़ेगा न कि आखिर ऐसा किया क्यों ऐसा इसलिए किया कि इसको अगर मैं 1 बटे 3 रिण 1 बटे 4 लिखो तो वही आता है 1 बटे 12 घटा के देखिए 1 बटे 3 में से 1 बटे 4 घटाएंगे तो LCM आएगा कितना 12 और 4 में से 3 गया तो यही आएगा जब ये आ रहा तो ये भी आएगा फटा फट आप इनको तोड़ सकते हैं ठीक है भाई बताईएगा जहां दिक्कत होगी सारे मेरे दोस्त एक दुसरे से प्लस माइनस होने के नाते कट जाएंगे तो बचेगा किवल 1 बटे 3 पहला वाला और दुसरा वाला 1 बटे 10 इनका LCM हो गया 30 और 10 में से यह देखिए तीन दहां 30 दस और में से तीन गया तो साथ बटे 30 आएगा साथ बटे 30 कहीं दिखी नहीं रहा मतलब साथ बटे 30 आप कोई भी एक option इसमें कर लिजिएगा कि साथ बटे 30 आएगा ठीक है क्योंकि 10 और तीन का LCM कितना आएगा 30 आता है ठीक है चलिए next प्रस्ण पर ले चलते हैं बिलकुल आपने भी सही जवाब दिया है आईए अगले प्रस्ण पर चलते हैं यह देखिए एक बटे 35 एक बटे 63 इसको भी तोड़िये बहुत अच्छे से होगा पांस सते 35 अगले में भी वही अंतर होगा तात 69 63 अगले में भी 9 11 का अगले में भी 11 13 का और अगले में भी 13 दो कितना हो गया 15 हो गया देखिए जितना अंतर पहले में बनेगा उतना ही अंतर आगे भी जारी रहेगा आगे भी बनेगा दोस्तों अब सुनिए अब एक बटे 5 में से एक बटे 7 घटाने पर एक बटे 35 नहीं आता देखिए घटा के देखिए अगर आ जाए तो मुझे बताए दो बटे 35 आता है तो क्या करते हैं जितना इनके बीच का difference है उससे multiply कर देते हैं बाकी मेरे प्यारे दोस्तों जैसे करते थे वैसे करेंगे बताते चलिएगा कहीं दिक्कत हो कमेंट करिएगा मैं अभी आपका कमेंट देख लेता हूँ इसलिए कि भई अगर पढ़ रहे तो सब कुछ आना चाहिए देखिए ये सारे एक दूसरे से कैंसिल हो गए तो बचा कौन एक बटे दो एक बटे पांच और एक बटे पंदरह ब एक बटे दो गुड़े ये देखो पांच तियाई पंदरह तीन में से एक गया दो बटे पंदरह हो गया तो ये कट गया तो बच्चों आया कितना वन आपान फिप्टीन आप्सन नमबर बी तो जिनोंने भी आप्सन नमबर बी दिया है उनका बिलकुल सही है एक बार नाम सुप्ता जीने क्रिश्णा सिंग जीने समर्चोहान जीने रिंकुशानी जीने दिया है रिकुल जीने दिया है तुधीर जीने दिया है समर जीने दिया है रिसी जीने दिया है मितिसेन गौतम जीने दिया है शुभम जीने दिया है शुधीर जीने दिया है ठीक है, आगे बढ़ा जाए, तो अगले प्रस्ण पर आपको लेके चलते हैं, ठीक है, चली बहुत अच्छे, क्लियर हो रहा भाई, आए, नेक्स्ट प्रस्ण देखते हैं, कुश्यन नमबर 13, अब तिरा हुआ प्रस्ण क्या कहता है भाई, अच्छा ये भी कुछ ऐसा ही है केवल पहले को तोड़ना सीखिए, बाती सब खुद बखुद तूट जाएंगे, 154 को अगर मैं तोड़ू, तो मुझे लगता है कि 11 गुड़े 14 आएगा, देखो 11, 44, 11, 11, 15 हो गया, अब कुछ मत करिए, अब उपर आप मत देखिए क्या लिखा है, यहां देखिए कितने क अंतर है, 11 के बाद 12, 13, 14, तो यहां 14 होगा, 14 के बाद 15, 16, 17, ठिक, आप चाहें गुड़ा कर लें, 14, 17 का यही आएगा, अगला 17 में 3 फिर जोड़िये, तो 17 और 20 का होगा, देखो यह अगला वाला हो गया, यह वाला हो गया, यह, अगला जब लेंगे, तो यह पक्का है कि 20 और 23 है, गुड़ा करके आप देख सकते हैं, इतना आएगा, और लास्ट वाला लेंगे, तो यह 23 और 26 है, करके देख लीजिए, यही आएगा, मैंने क्या कहा, जितना इनके बीच डिफरेंस है, उनसे आप मल्टिप्लाई करिए, तो देखे इसके बीच डिफरेंस कितने क है, तीन का तो एक बटे तीन का गुड़ा किये, अब आप पहला पद ले लीजिए, यह मैं पूरा लिख देता हूँ, इतना बटे 11 माइनस 14, यह 14 माइनस 17, 17 माइनस 20, एक बटे 20, और एक बटे 20 माइनस एक बटे 23, प्लस एक बटे 23, माइनस एक बटे 26, सब कट जाएगा, प्लस माइनस से बचेगा कौन, एक बटे 3 बचेगा, एक बटे 11, और एक बटे 26 बचेगा, अब देखो मामला फसा, 11 एक प्राइम नंबर है, एक अभाद संख्या है, तो LCM का मतलब डारेक्ट गुड़ा करना है, तो 11, 6, 6, 11, 12, 6, 8, 286 आ गया, एक बटे 3 का साथ मत छोड दिएगा, यह देखो यहाँ 26 हो जाएगा और यहाँ 11 हो जाएगा, अचा लिख देता हूँ, 26 माइनस 11, तो यह हो जाएगा, एक बटे 3 गुड़े, देखो 6 में से एक गया, तो 5 आया, और यहा गया तो 15 आया, और 286 आया, तीन से काटो तो 5 आया, तो दोस्तों पहला ही option आपका सही रहा 5 बटे 286 ऐसे प्रश्ण आते हैं और आप भी जानते हैं ये अच्छे प्रश्णों की स्रिंखला है और ठीक है चलिए लाजवाब सभी के उत्तर आईए दोस्तों कुश्ण नंबर नेक्स्ट पर ले चलते हैं कुश्ण नंबर अगले की बात करते हैं 14 अधा अतना प्रश्ण आपको बहतर ढंग से समझ में आ गए हैं ठीक है आगे के प्रेशन मैं आपको बताता हूँ एक बार बताए कैसा लग रहा है भाई सब कुछ शमज में आ रहा प्रेशन अच्छे लग रहे हैं बेहतरीन लग रहे हैं कोई दिक्कत तो नहीं है फड़ा फट एक बार कमेंट कर दें उसके बाद हम लोग आगे बढ़ें ठीक है दोस्तों तो देखिए इन प्रशनों के उत्तर आपने दिये चलिए आपने लिखा भाई ठीक ठाक समझ में आ रहा है सब अच्छे प्रशन है और बिलकुल अच्छे प्रशन है दोस्त तो चलिए आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कुष्चन नंबर 14 देखते है आप माने तो ये नंबर सिस्टम का भी प्रशन है माने तो सरली करन का भी प्रशन है दोस्तों जब एक ही अंक का कई बार प्रयोग हो जैसे देखो यहाँ 6666 दिख रहा है न और यहां देखो 5555 दिख रहा आपको, तो A बराबर मान लेजिए 0.6, और B बराबर मान लेजिए 0.05, clear है, यह 0.06 है, A का गुड़ा हो गया है कितनी बार, तीन बार हो गया, तो दोस्तों यह हो गया A का क्योब, यहां भी तीन बार हो गया, B का तो B का क्योब, नीचे दो बा गुड़ा है, तो A स्कॉाइर है, यह A है, यह B है, तो A B है, प्लस यह देखो, दो बार गुड़ा है, तो B का स्कॉाइर, समझे इतनी चीजे, समझ गए, A माइनस B का होल क्योब होता है, A माइनस B, A स्कॉाइर प्लस A B प्लस B स्कॉाइर, और अपान में दोस्तों, A स्कॉ को A में से B को घटाना है यह की बैलू है दोस्तों 0.06 और इसमें से 0.05 घटाना है तो 0.0 कितना आ गया वन आ गया यह पॉइंट लगा है option number कौन सा correct है कोई दिक्कत कहीं कोई शंका तो एक बार कमेंट करके बताएं थोड़ा सा सेयर कर लिजिए चलिए दोस्त अगले प्रेशन पर आपको ले चलते हैं समय लास नहीं करते question number 15 पर देखते हैं कि आखिर 15 में क्या है तब समझ में आ रहा होगा चलिए कहता है सरल कीजिए और दोस्तों कुछ वैसा ही प्रेशन है जैसा अभी जैस्ट आपने इसके पीछे किया था अब अगर मैं देखू तो यहां गौर से देखिए एक है और यहां यह भी एक है तो ए बराबर मैं मानूँगा 0.41 और बी बराबर मानूँगा 0.69 क्लियर है यह तीन बार आया तो एका क्यूब और वह भी तीन बार आया तो बी का क्यूब अब नीचे ध्यान दीजिए एका दो बार इसक्वाइर हो गया माइनस ए है बी है ए है और b है यहां एक जगा a होना चाहिए .41 होना चाहिए मिरे प्यारे बच्छो यह .41 है और यह क्या है तो मतलब यह ab हो गया और यह b का square हो गया तो यह आ गया a plus b भाई a cube plus b cube का सूत्र क्या होता है होता है a plus b एक bracket में और a square minus a b plus b square दुसरे bracket में भाईया जब भी ऐसे प्रेश्ण मिले ना तो किवल चिन्न का ध्यान दीजिए plus है तो plus हो जाता है minus है तो minus अब क्या 0.41 a में b जोड़ना है तो नौ एक दस हो गया छे चार दस से की ग्यारा हो गया तो कहने का मतलब कितना है आपसन नंबर b 1.1 देखते हैं भाई कितने लोगों ने उत्तर दिया था इसका सही जबाब अरे क्या बात है क्या बात है रिसी जी अमिज जी राजू जी आरती देवी जी रिकुल जी राजू जी प्रग्या गुपता जी चली बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां आरती देवी जी सभी ने एक तरफ से बढ़ियां उत्तर दिया है आईए अगले प्रश्न पर आपको ले चलते हैं और देखते हैं भाई अगला बराबर इतना तो कुछ मत करिए, एक सिंपल बे है, एक बटे दो को ऐसे लिख लीजिए, एक बटे दो, तैयार, लिखा आपने, एक बटे दो हो गया, एक को count करिए, कितनी बार आया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, तो यहां चार डार्ट बना लेजिए, देखिए, एक बटे दो, तो एक दो लिख दिया, चार बार एक आया, चार डार्ट बनाईए, इनको जोर डालिए, दो और एक, कितनी बाराबर, तीन, तीन दो, किसके बाराबर, पांच, पांच तीन किसके बराबर आठ, आठ पांच किसके बराबर तेरा, तो यक्स की बहलू आ गई मेरे प्यारे बच्चों, तेरा बटे आठ, ठीक है, भाई फिर से सुनिए, एक बटे दो का मतलब मैंने एक दो लिख दिया, चार बार एक था, तो चार डाट लगाया, अ तो दो एक तीन, तीन, दो पांच, पांच, आठ, आठ और आठ, पांच, तेरा, लास्ट वाला अंसर होता है, उसके पहले वाला हर होता है, तो यक्स की बहलू आ गई तेरा बटे आठ, दोस्तों, पूछा गया है, दो एक्स प्लस सात बटे चार का मान गयात कीजिए, तो 2 हो गया, X की value है, 13 बटे 8, और प्लस 7 बटे 4, तो बच्चों 2 चौक 8 हो गया, अब तो हर बराबर है, 13 और 7, 20 हो गया, 20 बटे 4 की value आई बच्चों, कितने के बराबर, 5 के बराबर, तो आपसंतो 5 दिया ही होगा, बताएं, समझ में आ गया, बिलकुल जिन्होंने 5 पचपन नहीं 5 जिन्होंने 5 उत्तर दिया है बिलकुल एक तरफ से बढ़िया जवाब है अच्छा जवाब है चली तो इस तरह से इसको जल्दी में कर सकते हैं नीचे से उपर उपर वाला प्रक्रिया आपको ना करनी पड़ेगी हां तो परिसान मत यह देखिए प्यारे बच्चों कहता है 6 घंटियां 2, 4, 6, 8, 10, 12 सिकेंड के अंतराल पर बजती हैं तो 30 मिनिट में कितनी बार बजेंगी कोई नहीं दोस्तों जब 1, 7 बजना है तो इनका LCM ले लेंगे किसका भाई 2, 4, 6, 8, 10, 12 चलिए लिजिए फटा फट दो एक के दो दुनाई, दो तियाई, दो चोग, दो पंचे, दो छे, फिर ते लिजिए एक, एक, तीन, दो दुनाई, चार, पांच, दो तियाई, छे, फिर लिजिए भाई, तीन से एक, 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 दो, पांच, एक, अब गुड़ा कर लिजिए तो दो दुनाई, चार, तियाई, बारा, दुनाई, चोबिस, पंचे, एक, सो बीस हर 120 सेकेंड में एक साथ बजेगी और 120 सेकेंड का मतलब मेरे दोस्त दो मिनट में एक बार बजेगी तो दो मिनट में जब एक बार बजेगी बच्चों तो तीस मिनट में कितनी बार तो तीस बटे दो कर देंगे और एक बढ़ा देंगे तो यह पंद्रा हो गया और बजी कितनी बार सोला बार अब मन में आया कि भाईया एक बढ़ाए का है मन में आया ना, एक बढ़ाय क्यों, तो मैं दिखाता हूँ, अगर मैं, ये क्लियर है ना, अब देखिए क्यों बढ़ाय थे, वो समझाता हूँ, अगर मैं लिखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आथ, ऐसे, तीस मिनट तक, तो जब आप भाग देते हैं, तो यहां से सुरू करते हैं, दो, एक के दो, दो दुनाई, चार, दो तियाई, छे, अरे मेरे प्यारे बच्चों, जीरो पर भी तो एक बार बजी है, इसलिए जितनी बार भाग जा रहा वो, तो तीस बटे दो, और एक जो जीरो वाला काउंट नहीं हुआ, उसे जोड देते हैं, त तो कितनी बार बचता है, सूला बार, तो जिन दोस्तों ने सूला दिया होगा, बिलकुल सही जवाब है, देखिए अगा, उप्सन नमबर डी सही था, चलिए अगले प्रश्न पर, थोड़ा प्रश्न बढ़ा है, तो छोटा कर देते हैं, जिससे यह दिखाई दे, अब भी चलिए हम पढ़ तो देते हैं, पढ़ देते हैं, फिर उसके बाद और छोटा बड़ा कर लेंगे, लिखा है मेरे प्यारे बच्चों, एक किसान के पास 945 गाए और 2475 भेड है, उनके लिए रेवण, रेवण मतलब रहने की जगां बनाना चाहता है, और वो कहता है कि अलग रेवण में संख्या बराबर हो, किसी रेवण में पसुओं की संख्या रिपीट ना हो, तो बताइए इस उद्देश से रेवणों की कुल संख्या, अच्छा, कुछ नहीं, एकदम बिंदास तरीके से, बस इतना दिमाग में रखिएगा, 945 और 2475, सुनिए, अधिक्तम संख्या कहा, तो आप 945 और 2475 का मासा ले लेंगे, भागफल विदी से कभी मत लिया करिये, बड़ा लंबा हो जाता है, गुरन खंड विदी से लीजिए और इसमें ध्यान रखिए, उसी संख्या से भाग देंगे, जिससे दोनों कट जाएंगी, तो बच्चों 5 से मैं दे जाओ, पांच एक के पांच, पांच दुन, पांच एक के पांच, चार नो, चालिस, पान अठे चालिस, पांच नवा पैतालिस, पांच योग बीस, पांच नवा पैतालिस, पचाहम पचीस, तीन से करिये, तीन छे अठारा, तीन तरिक का नो, तीन एक के तीन, एक चार, त थीन छेट फिर तीन से करिए 21 आया और 35 पनाया तो दोस्तों जो यथा संभव जो बाड़े होंगे उसमें जानवरों की अधिक्तम संख्या कितनी होगी तो पांच त्यांप čा로 5 तो जानवरों की अधिक्तम संख्या होगी कौन सा 45 तो आगे ज्याते नहीं करना है यहीं से उत्तर आ गया कौन सा 45 और चहितर चहितर क्या है वो कहता है कि अगर एक रेवड में 45 जानवर आएंगे तो 945 जानवर के लिए कह रेवड बनाएगा तो भाईया 45 से भाग देलो भाग तो दिये हो ना ये देखो 5, 3, 15, 3, 45 से तो भाग दिये जो एक किस आया है ये भेड का है गाय का और 24, 75 भेड है एक लाइन में 45 भेड तो कह लाइन बनेगा दिये तो हो 55 तो 55 और 21 जोड़ दो तो क्या आगया चीहत्तर समझ गए भाईया प्रश्न थोड़ा बड़ा था स्क्रीन पर दिख नहीं रहा था मैंने पूरा पढ़के दिखाया आप चाहें तो एक बार मैं दुबारा से इस प्रश्न को दिखा देता हूँ अच्छा प्रश्न है आप देख लीजिए सोलूशन मैंने आपको समझाई दिया तो एक बार आप देख लीजिए कमेंट करके बताईए समझ में आ गया ये भी चलिए बहुत बढ़िया पैतालिस और चीएतर बहुत अच्छे बहुत बढ़िया भई चलिए तो जब समझ गए तो अगले प्रश्न पर ले चलते हैं बढ़ा प्रश्न देखकर मत घवडाया करिये कुछ नहीं होता है दोस्त बढ़ा प्रश्न तो और जल्दी स्वाल्व हो जाता है कहता है ये दो चार छे आठ मतलब ऐसे है दो गुड़े चार गुड़े छे गुड़े आठ ऐसे दो सो तक गुड़ा करने पर कुल कितने सुनने आएंगे कुछ नहीं करना है अच्छा हम दो को क्या लिख सकते हैं दो गुड़े एक चार को दो गुड़े दो छे को दो गुड़े तीन ऐसे दो सो को लिख सकते हैं दो गुड़े कितना बच्चों सो ठीक है अब क्या करते हैं अब करते हैं कि सब में से दो को निकाल लीजिए तो यहां जब दो निकालेंगे तो एक बच्चेगा इस से निकालेंगे तो दो बचेगा तीन, एक स्रिंखला पन गई सौ तक, और दो कितनी बार निकाला? सौ बार निकाला, ठीक है भई? आपको मैं पहले बता चुका, कि जब यह है, तो इसमें दो और पांच में से, जिसकी संख्या कम होती है, वही संख्या ग्यात करते, तो पांच की कम है तो सौ को पांच से भाग दीजिए, तो पांच विसयं सब आ गया, अब भी वीस-पांच से बड़ा है, फिर वीस को पांच से भाग दीजिए, चार, तो दोस्तों जो यही पूर्ण भागफल आया यही सुन्यों की संख्या है जबकि दो का सो बार गुड़ा करने पर एक भी सुन्य नहीं आता तो कितने हो गए जीरो भाई आफसन नंबर सी चौबिस क्या बात है नागें रियादो जी पूछ रहे हैं आप लाइन एडमीशन कैसे लें ब्रांच में बिजिट करें भाई ठीक है चली आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे दोस्तों कुश्यन नंबर बीस पर आईए देखते हैं बीसवा प्रश्न क्या कहता है कुछ भी नहीं यह भी बेहतरीन प्रश्न है यहां डी लिखा है लेकिन यह आठ लिखा है नीचे आपको दिख रहा होगा आठ आठ रुपए में दस बस तुएं खरीदी और दस रुपए में आठ बेची तो लाब बताए अरे भाई क्राय मुल्ले निकाल लिजे ध्यान से सुनियेगा दस बस तु यह आठ रुपए में तो एक बस तु कितना हो गया आठ बटे दस रुपए की और उल्टा इसका बेचा है दस बटे आठ रुपए की बस तु बराबर करने के लिए हर का यल्सियम ले लिजे तो यल्सियम 40 आ में तो लाब कितने का हुआ भाई 32 30 20 50 दो कम कर दो अठारा का लाब हुआ 32 में और गुड़े कितना हो गया 100 हो स्वाल करते हैं तो 298 और दो से काटूं तो 16 दुनाई 32 तो यह चार चौक सोला चार पचीस सो पचीस नमई या दो सो पचीस बटे चार दोस्तों चार पंचे बीस चार छे चार दुनाई आठ तो यह 56.25 परसेंट का अच्छे इसका एक और तरीका है जो आप बढ़ियां से रटके बैठे हैं वो भी बता दें नहीं तो आप कहेंगो वाला तो बताए नहीं आईए कौन सा एक तरफ आप बस तु लिख लीजिए और एक तरफ आप मुल्ले लिख लीजिए ठीक है बई आठ रुपए में दस खरीदा और दस में आठ बेचा तो पहले इसका गुड़ा दोस्तों तो दस दहम्मा हो गया तो माइनस इसका गुड़ा आठ अटाई हो गया चौन सट बटे में हमेशा यही चौन सट और गुड़े में क्या सो उत्तर पौश्टिव आया तो प्रॉफिट होगा निगेटिव आया तो लास होगा यह देखें दस में से चार गया तो छे आया च्छतिस आया बटे चौन सट आया और गुड़े मिन क्या आया तो ताईय तो मैं दो से काट तो दो त्याई च्छे और ये दो दुनाई चार बतिस और दो से मैंने इसको काट दिया तो दो एक के दो अठे सोला चार अठे बतिस और चार पचीस में सो तो दो चौक आठ और दो नवा ठारा तो फिर वही आ गया दो सो पचीस बटे कितना दो सो पचीस और बटे आ गया चार तो चार पंचे बीस चार छे चौबिस त तो सभी लोगों ने लगभग दिया भी है ठीक है तो जिसने भी करना चाहें कर सकते हैं चलिए भाई अगले प्रश्ण पर आपको ले चलते हैं 21 पर तो मेरे प्यारे दोस्तों इतना ही प्रश्ण हो पाया तो एक बार कमेंट करके जरूर बताईए कि आपको क्लास कैसी लगी मज़ा आया की नहीं आया तो दोस्तों आपको मैं बता दो कि एडमीशन प्रोसेस सुरू हो चुका है आप प्लेश्टोर पर जाएए चंदरा इंस्टिटिट इलाहाबाद का आप डाउनलोड करिए और उसमें से अपने कोर्स को सिलेक्ट करिए अभी फीस में भी छूट चल लएए जल से जल जॉइन करिए लाइब क्लासेज लाइब वीडियो आपको मिल लहीं है ऐसा नहीं की रिकार्ड है ठीक है तो दोस्तों आप जितना जल्दी करेंगे उतना बहतर होगा हो सकता है कि कल फीस में बृद्धी हो जाए या हो सकता है कि आपको मौका ना मिल पाए आप तयारी न कर पाएं समय कम पड़ जाए तो इसलिए दोस्तों मैं तो एक ही चीज कहूंगा कि जल्दी से जल्दी जॉइन करें और सफलता की ओर बढ़ें दोस्तों इन ही कब प्रश्णों को जो मैं ने दिया ऐसे ही प्रश्ण आपके एक्जाम में बनते हैं तो इन सब प्रश्णों को भी ध्यान में रखें और जल्द से जल्द एड्मिसन लें रीजन ये कि जब आग लगेगी आप पानी ढूटेंगे तो नहीं बुझा पाएंगे पहले से तयारी रखिए जम के तयारी रखिए चंदरा इंस्टिट्यूट पूरी तरह आपके साथ है तो दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही आप से पुना मुलाकात होगी तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन